नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे जियोग्राफी। और पहली बात मैं एक महत्वपूर्ण आपको बता दूं, आज से जो हमारी क्लास चलने वाली है वो चलने वाली है भाई महारिवीजन, है ना। क्या चलने वाला है? महारिवीजन चलने वाला है, क्योंकि एग्जाम आ गया बिल्कुल पास में हमारे एमजीपी यूनिवर्सिटी के। तो अब से अब से क्या होंगी, हमारी महारिवीजन क्लास होंगी, पूरा की पूरा हम जियोग्राफी यहाँ पर देखने वाले हैं और भी टॉपिक देखेंगे। पहले हम क्या करेंगे भी, ओनली प्रत्येक इसमें कितनी है, आठ यूनिट है, आपके सामने देख रहे हो ना कितनी यूनिट है, आठ यूनिट है। तो आठ घंटे ही लूंगा मैं आपके, कितने, आठ घंटे लूंगा। अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है अब तक, अब तक आपने बिल्कुल किताब को उठाकर भी नहीं देखा है, बुक को उठाकर भी नहीं देखा है, तो सिर्फ आपको कितने घंटे पढ़ना है, ओनली आठ घंटे पढ़ना है। और एक भी क्वेश्चन आपका नहीं जाने वाला है, चाहे वो लॉन्ग हो, शॉर्ट हो, चाहे आपके एमसीक्यू हो, सारे के सारे क्वेश्चन इसमें कवर हो जाएंगे, एक भी क्वेश्चन आपका बचने वाला नहीं होगा, ठीक है। तो सिर्फ आपके आठ घंटे मैं लेने वाला हूं महारिवीजन के अंतर्गत, ठीक है। तो आज जो महारिवीजन का पार्ट होगा जियोग्राफी का, वो हो जाएगा वन। एक पार्ट में एक यूनिट समाप्त करेंगे तो आठ घंटों में क्या करेंगे, आठों यूनिट हम समाप्त कर देंगे। तो बढ़ते हैं भाई जियोग्राफी मतलब भूगोल की ओर, ठीक है, भौतिक भूगोल, फिजिकल, ठीक है, फिजिकल जियोग्राफी की ओर। तो इकाई वन को आज हम देखने वाले हैं, क्या देने, देखने वाले हैं भाई, Unit वन को देखने वाले हैं। क्या मिलेगा, भौतिक भूगोल मिलेगी इसमें, ब्रह्मांड की उत्पत्ति तथा हो जाता है भूगर्भिक समय आपको, और आंतरिक संरचना आपको देखने को मिलेगी किसकी, पृथ्वी की, ठीक है। तो बढ़ते हैं Unit वन के दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार से हो जाता है कि भौतिक भूगोल का अर्थ स्पष्ट करते हुए भौतिक भूगोल की प्रकृति एवं विषय क्षेत्र को समझाना है, या अथवा में क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है कि भौतिक भूगोल की का अभिप्राय लिखते हुए उसके विषय क्षेत्र पर प्रकाश डालना है। तो कैसे लिखना है बस यही आपको समझना है, ठीक है, और क्या क्या लिखना है ये समझना है। अगर आपने ये पढ़ लोगे तो आप बिल्कुल आप एग्जाम में सेम सेम बिल्कुल लिखकर आ जाओगे और ये आराम से कॉपी भर जाएगी, चाहे ढाई सौ वर्ड्स का बोले चाहे 500 वर्ड्स का बोले। अगर आप एक बार थ्योरी पढ़ लोगे ना तो बिल्कुल बना बनाकर आराम से लिखाओगे और हेडिंग भी आपको याद हो जाएंगी। तो बढ़ते हैं, तो पहला वाला क्या हो जाएगा, प्रकृति एवं परिभाषाएं। पहले देखेंगे कि भूगोल जो है, जो भौतिक भूगोल है, जो भूगोल है, ठीक है, पहली बात जो भूगोल है, जियोग्राफी है, वो है क्या, ठीक है, जियोग्राफी है क्या, पहले इसके बारे में देखते हैं, परिभाषा देखते हैं, परिभाषित कर लेते हैं इसके लिए। तो यहाँ दे रखा है भूगोल मतलब जियोग्राफी शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के जी शब्द, किसके शब्दों के, कौन सा है, एक जी शब्द है और एक है ग्राफी, कौन सा है, ग्रोफो। तो क्या है, जियोग्राफी को हमने दो भाग में, दो भागों में कन्वर्ट कर दिया, एक कर दिया तुमने जी, क्या चीज, जी, और एक कर दिया क्या, ग्राफो। तो कैसे बनेगा, जी मतलब हो जाएगा क्या, जी मतलब हो गया अपना पृथ्वी, और ग्राफो मतलब क्या हो गया, ग्राफो मतलब हो गया भाई क्या, भूगोल, है ना, या फिर वर्णन करना, क्या करना, वर्णन करना। ग्राफो मतलब हो गया, ग्राफो मतलब हो गया वर्णन करना, और जी मतलब क्या हो गया, पृथ्वी, ठीक है। तो किसका वर्णन करना, जियोग्राफी का अर्थ क्या होगा, पृथ्वी का वर्णन करना। बस इतने में कितने हो गए, कम से कम बीस पच्चीस वर्ड्स हो गए यहां पर, बिल्कुल। तो इस प्रकार से ही लिखना है। अतः समझ आ, सामान्यतः भूगोल का अर्थ है पृथ्वी का वर्णन करना। भूगोल परिभाषा परिभाषा कोश के अनुसार भूगोल वह विज्ञान अथवा शास्त्र है जो भू भूपृष्ठ का अध्ययन उसे क्षेत्रीय विभेदीकरण सहित मनुष्य के निवास स्थल के रूप में करता है। ठीक है, बिल्कुल इजी है, आराम से पढ़ेंगे। अब क्या करेंगे, आराम से पढ़ेंगे जो कि आपके भी समझ में यहाँ पर आता रहे। ठीक है, फिर कह रहा है इसमें आकृतियों, देखो क्या होता है भूगोल के जियोग्राफी के अंदर क्या आता है, इसमें आपको क्या मिलेंगे अध्ययन, यहाँ कहाँ तक पढ़िए, यहाँ तक, तो क्या हो जाएगा, भूपृष्ठ के अध्ययन उससे क्षेत्रीय विभेदक सहित मनुष्यों के निवास स्थल के रूप में किया जाता है। फिर कह रहा है इसमें क्या आएगा, इसमें भू आकृतियां आती हैं, जलवायु, मिट्टियां, वनस्पतियां, प्राणियों, उत्पादन तथा मनुष्य के वितरण तथा परस्पर संबंधों का भी अध्ययन किया जाता है। तो बिल्कुल आराम से लिख सकते हो कि भू आकृतियां होंगी, पृथ्वी के अंदर क्या है, भूगोल के अंदर क्या आता है अभी, भू आकृतियां होंगी, जलवायु, मिट्टियां, वनस्पतियां, है ना, सारे के बारे में क्या होता है इसमें अध्ययन किया जाता है। बस इतना लिख दिया। और मानवों का भी, प्राणियों का भी। ठीक है, आगे देखते हैं। अगले दे रखा है अर्थात भूगोल में प्राकृतिक तथा सांस्कृतिक वातावरण के विभिन्न तत्वों का अध्ययन भी किया जाता है। इसमें भूगोल की प्रकृति के बारे में तथा सांस्कृतिक वातावरण आपको देख रखा है ना, जलवायु सभी के बारे में यहाँ पर वर्णन किया जाता है। फिर देखा है अतः भूगोल की दो प्रमुख शाखाएं हैं, कौन कौन सी है, एक होती है भौतिक भूगोल, एक होती है मानव भूगोल। ठीक है, एक मानव के द्वारा विकसित हुई भूगोल हो गई, एक क्या हो गई जो प्रकृति के द्वारा बनाई गई है उसे क्या कहते हैं, भौतिक भूगोल। भौतिक भूगोल क्यों कहते हैं, क्योंकि जो भौतिक भूगोल इसलिए कहते हैं जो हमारे ब्रह्मांड की रचना हुई है वो कैसी हुई है, भौतिक क्रियाओं से हुई है। ठीक है, आगे देखते हैं, भौतिक भूगोल में प्राकृतिक तथा भौतिक तत्वों का तथा मानव भूगोल में मानव एवं उनके क्रियाकलापों का अध्ययन किया जाता है। अभी हमने क्या बताया था, प्रकृति, तो प्रकृति के अनुसार भूगोल का जन्म हुआ तथा भौतिक तत्वों का जो भौतिक तत्वों से इसका वर्णन हुआ है, है ना, प्रकृति या फिर भौतिक तत्वों से जो हमारे जियोग्राफी मतलब भूगोल एक प्रकार से कहते हैं ब्रह्मांड का जो जन्म हुआ है वही हो गया भौतिक भूगोल। मानव द्वारा निर्मित जो हो गया क्रियाकलापों द्वारा, ठीक है, निर्मित जो भूगोल हो गया वो क्या हो गया, अपना भूगोल हो गया मानव निर्मित द्वारा। ठीक है, आगे देखते हैं, यहाँ देखा है भौतिक भूगोल के अध्ययन में निम्नलिखित विद्वानों के विचार इस प्रकार से हैं। तो यहाँ तक हमने क्या किया, ये तो सभी याद हो गया, बस हमें क्या करना है, हमें याद करना है भूगोल की कितनी शाखाएं हैं भी, भूगोल की दो शाखाएं हैं, एक भौतिक भूगोल हो जाती है, एक मानव भूगोल हो जाती है। भौतिक प्रकृति द्वारा रचित हो जाती है और मानव द्वारा रचित कौन सी होगी, मानव भूगोल हो जाएगी। बस यहाँ तक कर लिया। अब देखते हैं इनके अनुसार विचार, कुछ विद्वानों के विचार हो जाते हैं, तो आपको सिर्फ दो याद करना है। कितने, दो याद कर लीजिएगा, या आर्थर होम्स नाम याद कर लीजिएगा, या स्टॉलर और वॉन एंजल, या फिर हो जाता है लोबेक। इनमें से बस दो नाम याद कर लीजिएगा। कितने, दो नाम कोई भी याद कर लो आप, ठीक है। उसके बाद अब इनके बना बना कर लिखना है, बाकी कुछ नहीं करना है। अब इतना हमने तो पढ़ लिया, इतना हमने पढ़ लिया तो हमें समझ में आ गया, हाँ भाई जो भूगोल है, जो भौतिक भूगोल है किसे कहते हैं और इसके बारे में किस किस का अध्ययन हमें लिखना है, बस। ठीक है, समझ में आया ना? बिल्कुल। तो देखते हैं अब यहाँ पर आर्थर होम्स के अनुसार क्या हो जाएगा, हो जाएगा भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। अब बताओ इसमें क्या है, उसी को रिपीट कर दिया कि भौतिक विज्ञान के बारे में बात हो रही है तो भौतिक वातावरण का अध्ययन ही क्या होगा, भौतिक भूगोल है, या फिर प्रकृति के वातावरण का अध्ययन ही क्या है, भौतिक भूगोल है, जो ग्लोब का धरातलीय स्वरूप, सागर, महासागरों तथा वायुमंडल के विभिन्न पक्षों का अध्ययन करता है। देखो वही बात हो गई, धरातलीय स्वरूप जो हमारे धरती पर जो एक प्रकार से भूगोल कह सकते हैं, है ना, भूगोल का निर्माण हुआ है। फिर देखो सागर महासागरों का निर्माण हुआ, इसी के अंदर आएगा, तथा जलवायु का निर्माण हुआ, ये भी ठीक है, वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल सब किसके अंतर्गत आएंगे, भौतिक भूमंडल, भौतिक भूगोल के ही अंतर्गत आएंगे, पक्षों का अध्ययन किया जाता है। यही बात उन्होंने कह दी। आप चाहे आर्थर होम्स से लिख लो, चाहे स्टॉल लिख लो, ये लिख दोगे तब भी कोई बात नहीं है, ठीक है, बात एक ही है। अगले देखो स्टॉलर के अनुसार क्या कहा गया, भौतिक भूगोल सामान्य रूप से कई भूमि विद्वा कई भूमि विज्ञानों का संबंध है। देखो बात वही है, बात वही है, जो मानव जो कि मानव वातावरण पर सामान्य रूप से प्रकाश डालते हैं, बात तो वही है, कहीं भी जाओगे मानव से ही रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो बॉन एंजल के अनुसार क्या कहा गया, पृथ्वी के भौतिक लक्षणों तथा उसके मानव पर प्रभाव का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। तो कुछ नहीं है इसमें, ठीक है, कुछ नहीं है इसमें, आराम से बना बनाकर लिख सकते हो। अब लोबेक के अनुसार क्या कहा गया, भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। देखो फिर वही बात उन्होंने रिपीट कर दी जो किसने कहा था, जो कहा था यहाँ पर आर्थर होम्स ने, वही बात कह दी लोबेक ने। क्या कह दिया, भौतिक वातावरण का ही अध्ययन क्या है, भौतिक भूगोल है। रिपीट कर दिया ना। देखो भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। मैं कह रहा हूं आपको बस नाम याद होना चाहिए, क्या इनके नाम याद कर लो, दो के की भौतिक भूगोल अगर आएगा तो इन दो के नाम लिखना है और बाकी में क्या लिखना है, भौतिक वातावरण का ही अध्ययन क्या है, भौतिक भूगोल है। एक जगह ये लिख दीजिएगा, एक जगह इस प्रकार से लिख दीजिएगा कि प्राकृतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। बस बात तो एक ही है, बस घुमा कर लिख दिया, कोई चेक नहीं करने वाला इस प्रकार से, ठीक है। बस आपको पहले हेडिंग देखेगा और बस हाँ भाई सही है, ठीक है। आगे देखते हैं इसी को, अगर आगे हमें क्या है बहुत सारे वर्ड्सों में लिखना है तो हमें क्या है एक बात हुई तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। आगे देखो कह रहा है इस प्रकार भौतिक भूगोल के प्रमुख भौतिक पक्षों जैसे कि चट्टानों, उच्चा उच्चावच, पृथ्वी की प्रकृति, उत्पत्ति, भू आकृतियां का निर्माण व विकास, वायुमंडलीय दशाओं, जलमंडल में विभिन्न पक्षों तथा जैवमंडल के विभिन्न घटकों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है तथा भौतिक भूगोल जलमंडल, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, जैवमंडल का संयुक्त रूप है। किसका रूप है, देखो इसके घटक कौन कौन से हैं, ठीक है। तो देखो स्थलमंडल जो हमारी जमीन हो गई, जलमंडल जमल जब जल के अंदर का जो हो जाएगा, वायुमंडल वायुमंडल में, और जैवमंडल मतलब जो क्रियाएं वगैरह होती हैं, है ना, उसके अनुसार हो गया। तो इसे क्या कहेंगे, भौतिक भूगोल कह देंगे। बस बिल्कुल इजी है। कितने हैं, चार हैं, चार याद करना है, जल, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। इसी पर निर्भर है पूरा भौतिक भूगोल।
आगे देखते हैं, यहाँ दे रखा है आ, अब इसकी विषय वस्तु के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है, उसके बाद हम आगे देखेंगे। विषय वस्तु कहता है ना, विषय वस्तु क्षेत्र का, विषय क्षेत्र का क्या करना है, वर्णन करना है। अब विषय क्षेत्र का थोड़ा सा वर्णन देख लेते हैं। कह रहा है भौतिक भूगोल भूगोल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रारंभिक शाखा है, क्योंकि भूगोल की किसी भी शाखा का अध्ययन करने से पूर्व भौतिक वातावरण का सामान्य ज्ञान होना अति आवश्यक है। क्या कर दिया कि जो पहले की भौतिक वातावरण है उसके बारे में हमें ज्ञान होना चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, भौतिक भूगोल का एक प्रकार से विषय क्षेत्र का वर्णन कर सकते हैं। यहाँ पर दे रखा है पच्चीस तीस वर्ष तो यहीं पर हो गए, निपट गए, ठीक है। आगे देखो, काट महोदय के अनुसार विश्व का संपूर्ण ज्ञान प्राप्त करने के लिए पहले उसे भौतिक तत्वों तथा पक्षों का ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है। देखो भौतिक तत्वों का पहले भाई ज्ञान प्राप्त करो और पक्षों का ज्ञात करो, तभी आप क्या कर सकते हो, भौतिक भूगोल का अध्ययन कर सकते हो, ठीक है, ज्ञान प्राप्त कर सकते हो। फिर कह रहा है फिलिप के फिलिप ने क्या कहा, यह तत्व यह तक कहा है कि भूगोल की रूपी बटवृक्षी, यहाँ कह रहा है भूगोल रूपी बटवृक्ष की जड़ें भौतिक रूप की मिट्टी में धसी हुई हैं, भौतिक रूप की मिट्टी में धसी हुई हैं, कह रहा है, तथा विशाल वृक्ष इसी मिट्टी पर आधारित हैं। तो ये किसने कहा था भाई, फिलिप ने कहा था, आ सकता है, आ सकता है ये, ठीक है। इन्होंने क्या कहा कि भूगोल रूपी बट वृक्ष की जड़ें जो होती हैं भौतिक रूपी मिट्टी में धसी हैं तथा विशाल वृक्ष इसी मिट्टी पर आधारित है। ये आपका बहुविकल्प में भी आ सकता है और किसी प्रकार से पूछ सकता है, ठीक है, दीर्घ में भी पूछ सकता है। इसका आंसर बताइएगा क्या क्या है, ठीक है, बस कुछ नहीं है, इसी को घुमा फिरा कर लिख देना है, ठीक है। आगे देखते हैं, कह रहा है भौतिक भूगोल का विषय क्षेत्र तथा अध्ययन क्षेत्र अत्यधिक व्यापक है, क्योंकि भौतिक भूगोल में स्थल, जल तथा वायु तीनों ही मंडलों का अध्ययन किया जाता है। अभी हमने देखा था स्थल मंडल, जल मंडल, वायु मंडल तथा जैव मंडल, चार हो जाते हैं, तो चार मंडलों का क्या करते हैं, इसमें अध्ययन करते हैं, ठीक है। तथा तीनों के संयुक्त प्रभाव से विकसित जैव मंडल भी भौतिक भूगोल के अध्ययन का विषय है। भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र में मुख्यतः निम्नलिखित पक्षों को शामिल किया गया है। अब किस किस को शामिल किया गया, अभी हमने किसको देखा था, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल और जैव मंडल, बस वही है, वही है, और कुछ याद नहीं करना है आपको, कुछ भी इसमें याद नहीं करना है, बस बना बना कर ही लिखना है, बस दो के नाम याद जरूर कर लेना है, ठीक है, विद्वानों के दो के नाम याद करना है, बाकी पूरा क्वेश्चन में कुछ नहीं दे रखा है। फर्स्ट में देखो कह रहा है पृथ्वी के ग्रहीय संबंध। अब पृथ्वी के ग्रहीय संबंध कौन कौन से हैं इसको देख लेते हैं। कह रहा है इस वर्ग में सौर परिवार, ठीक है, ग्रह उपग्रहों के स्वरूप तथा पृथ्वी की उत्पत्ति, आयु संरचना, पृथ्वी की गतियों तथा गुरुत्व आदि का अध्ययन किया जाता है। आपको पता ही है पृथ्वी के अनुसार ग्रह के अनुसार क्या है भाई, सौर परिवार है, सीधी बात है। ग्रह उपग्रह उसमें देखने को मिलते हैं, उनके स्वरूप, ठीक है, कैसे हैं, छोटे बड़े हैं। फिर कह रहा है यहाँ पर पृथ्वी की उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, पृथ्वी क्या है, एक ग्रह ही है। फिर बात करते हैं यहाँ पर उसकी आयु के बारे में, संरचना के बारे में तथा पृथ्वी की गतियों के बारे में, किधर से घूमती है, है ना, ये भी हो जाएगा। गुरुत्व आदि के अध्ययन इसमें किया जाता है। अब देखते हैं पहला कौन, दूसरा कौन सा हो जाएगा, स्थलमंडल के बारे में। ये हेडिंग है देखो, पहला पृथ्वी के ग्रहीय संबंध, अब बता दिए उसके बारे में कुछ याद हैं वो लिख दिए, बाकी आदि अध्ययन किए जाते हैं, बस काम खत्म। सेकंड हेडिंग देखते हैं स्थल मंडल के बारे में। स्थल मंडल क्या है? जमीन हमारा, है ना, भूपृष्ठ। देखते हैं यहाँ पर कह रहा है पृथ्वी तल पर स्थित समस्त स्थल खंडों तथा उनके विभिन्न स्वरूपों का अध्ययन किया जाता है। देखो वहां घुमा फिरा कर वही बात कर दी कि स्थल मंडल में क्या करता है, पृथ्वी के समस्त स्थल मंडलों तथा उनके विभिन्न स्वरूपों का अध्ययन किया जाता है। आगे देखो कह रहा है भूपृष्ठ की कुछ मीटर की गहराई, कुछ मीटर की गहराई होती है, गहरी तक गहराई तक मिलने वाली चट्टानों, भूगर्भ की आंतरिक संरचना तथा भू संतुलन, आंतरिक ग्रह शक्तियों तथा उसके निर्मित भू भू आकारों के संरचना के प्रक्रम तथा अवस्था बहुचक्रीय तथा हो जाएगा तुम्हारा भूदृश्य वाली महाद्वीप, महासागरों आदि की उत्पत्ति आदि का अध्ययन इस वर्ग में किया जाता है। स्थल मंडल पे जो आते हैं बस लिख देना, जो आते हैं लिख देना कि इस कि किसका महासागर है, द्वीप है, है ना, यहाँ पर बहुत बहुत वन है, बहुत सारे पेड़ हैं, उनकी संरचनाओं का अध्ययन। अरे बना बना कर कुछ भी लिख सकते हो, चट्टाने हो जाती हैं, है ना, तालाब हो जाते हैं, झील हो जाती है, कुछ भी लिख दो स्थल मंडल में सभी आ जाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ रखा है जलमंडल के अंदर। जलमंडल के अंदर क्या आ जाएगा? जलमंडल सभी आ जाएंगे। इसमें क्या है देखो, इस वर्ग के अंतर्गत महासागरीय आकृतियों, इसका विस्तार, उनकी आकृति कैसे है, विस्तार कैसे है, महासागरीय तल विन्यास हो जाएगा, ठीक है, समुद्री तापमान, खारापन उसमें कैसा है, धाराएं किधर किधर से बहती हैं, ठीक है, ज्वार भाटा कैसे कैसे आता है इसमें आदि की गतियों तथा महासागरीय विक्षेप तथा प्रवाल भित्तियों का अध्ययन किया जाता है। प्रवाल भित्ति वगैरह, शैवाल वगैरह होते हैं ना, ये कहाँ होते हैं? जलमंडल के अंदर आते हैं। अमीबा, पैरामीशियम, कुछ भी क्वेश्चन दो इसमें सब आपका सही हो जाएगा, ठीक है, इनका अध्ययन किया जाता है। आगे देखते हैं वायुमंडल के बारे में। वायुमंडल में क्या है? वायुमंडल आप जानते हो, है ना, वायुमंडल की संरचना, संगठक, स्तरीकरण, जलवायु एवं उसको नियंत्रित करने वाले कारक हो जाते हैं। सूर्य ताप, उसका लंबत्व, क्षेत्रीय वितरण तथा वायु दाब पेटियों एवं हवाओं, वायु वायु राशियों, चक्रवात, प्रतिचक्रवात, जलवायु आदि का आर्द्रता का अध्ययन किया जाता है। कह सकते हैं कि वायुमंडल में कितनी गैसें होती हैं, ये है वो है, ठीक है, इन सब का अध्ययन किया जाता है। सूर्य का ताप कैसा आता है, पराबैंगनी किरणें कैसी होती हैं, इनमें कौन कौन सी परत होती हैं, है ना, इन सब का अध्ययन किसमें आ जाएगा? वायुमंडल के अंतर्गत आ जाएगा। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, महामंडल, इसके अंदर घुसेड़ दो, ठीक है, जितना लंबा बनाना है उतना लंबा खींच दो इसे। आगे देखते हैं जीव मंडल। जीव मंडल में हम लोग आ जाते हैं, है ना, इसके अंतर्गत सारा की सारा हो जाएगा। इसको देखो, बस थ्योरी पढ़ लो एक बार, सारा क्या समझ में आ जाएगा। जीव मंडल की बात करते हैं, इसमें क्या हो जाएगा? पृथ्वी का भूपृष्ठीय समीपवर्ती वायुमंडल तथा जलमंडल का बृहद भाग हो जाता है, जिसमें जीवित जिसमें जीवन पाया जाता है, इसमें जीव पाए जाते हैं। इस वर्ग के अध्ययन का मुख्य विषय है। इसमें जीवमंडल के घटकों, विभिन्न प्रकार के चक्रों तथा पारिस्थितिकी तंत्रों तथा वायुम बायोम पादप जीव समुदाय के विकास आदि के वर्णन किया जाता है। इसमें संबंधों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जो जीव मंडल के अंतर्गत आए आप समझ सकते हो, है ना, अपघटन करता जो हो सब घोषणा दे देना, इसमें सब राइट हो जाएगा, ठीक है, जीव मंडल के अंतर्गत। आगे देखिएगा, यहाँ कह रहा है इस प्रकार के भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र अधिक व्यापक है। इसके विषय विषय क्षेत्र के आधार पर भौतिक भूगोल को निम्नलिखित उप विभागों, अब यहाँ पर उप विभाग भी हो जाते हैं, में विभाजित किया गया है। जैसे कि आपका फर्स्ट दे रखा है भू आकृति विज्ञान, दूसरा नक्षत्र भूगोल, तीसरा जलवायु विज्ञान, तो चौथा मृदा विज्ञान। ये सारे के सारे आप आराम से लिख सकते हो कि भू आकृति, भू, भूमि की हमारी आकृति कैसी है, है ना। इकहत्तर परसेंट पे जल है, बाकी उनतीस परसेंट बचा उस पर क्या हो जाएगा, पानी हो जाएगा। नक्षत्र भूगोल, ठीक है, नक्षत्र कैसे कैसे होते हैं, हमारा उत्तर दूसरा उत्तर पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण नक्षत्र लिख दो, ठीक है। उसके बाद जलवायु के बारे में विज्ञान बता दी, मृदा भूगोल बता दी मृदा के बारे में, ठीक है। समुद्र विज्ञान, कैसे कैसी समुद्र है हमारे हमारे यहाँ पर, कौन कौन समुद्र उनके नाम लिख दीजिएगा, वो काम खत्म हो जाएगा। भूगणित की बात करते हैं, भूभौतिकी, ठीक है, और जैव भूगोल की बात करते हैं ना। तो यहाँ पर कुछ नहीं है, देखो फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी था, वो आराम से कर सकते हैं, बस चार पांच याद करना है, कुछ याद नहीं करना, ठीक है। दो नाम याद कर लीजिएगा यहाँ पर, आपको पता है आपको क्या होता है जियोग्राफी, जी प्लस ग्राफो का अर्थ क्या होता है, पृथ्वी, जी का अर्थ पृथ्वी, ग्राफो का हो जाएगा वर्णन करना, बस उसको खींच दो थोड़ा सा, पचास पचास साठ वर्ड्स यहाँ पर हो जाते हैं आपके। तो पहला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है भैया, ये एग्जाम में आपके देखने को मिलने वाला है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ याद नहीं करना है, ठीक है। इसके अंदर दो नाम याद करना है, बाकी आपको सब याद ही है कि जलमंडल, स्थलमंडल, वायुमंडल, ये सब क्या है, भौतिकी एक प्रकार से आपके हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन दो क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बिल्कुल देखने को मिलेगा Unit वन से। तो Unit वन से हम दो क्वेश्चन देखेंगे, Unit वन से क्या देखेंगे, दो क्वेश्चन ये देखेंगे, दो में से एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, आप लिख कर ले सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल कंप्लीट कर लिया हमने, अगर आएगा तो एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा उससे, ठीक है। बढ़ते हैं, बात करते हैं यहां से, कह रहा है ब्रह्मांड सौरमंडल, ठीक है, ब्रह्मांड या फिर सौरमंडल की उत्पत्ति संबंधित परिकल्पनाओं व सिद्धांतों का संक्षिप्त आपको विवरण प्रस्तुत करना है, ठीक है। या फिर इस प्रकार से दे सकता है कि पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधित प्रमुख परिकल्पनाओं का सिद्धांतों का आपको वर्णन प्रकाश डालना है उन पर। या इस प्रकार से रखा है जो दे रखा है जेम्स जीन्स का ज्वारीय परिकल्पना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है <clears throat> जेम्स जीन्स की ज्वारीय परिकल्पना, या फिर हो जाती है तुम्हारा ये लाप्लास की निहारिका परिकल्पना, लाप्लास की निहारिका परिकल्पना, इन दोनों के बारे में भी पढ़ेंगे, का वर्णन कीजिएगा, बहुत अच्छे प्रकार से पढ़ेंगे जो कि आपको बिल्कुल याद हो जाए, ठीक है। तो बात करते हैं ये है क्या, सौरमंडल आप जानते ही हो, यहाँ पर सौरमंडल के बारे में कुछ थ्योरी पढ़ लेते हैं थोड़ी सी, हमारे माइंड में और फिक्स हो जाएगा। देखो यहाँ देखा है पृथ्वी सौरमंडल का एक ग्रह है जिसकी उत्पत्ति सौर परिवार के अन्य ग्रहों एवं उपग्रहों के साथ ही हुई है। फिर देखा है पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार तथा कब हुई है। देखो घुमा फिरा कर वही क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है यहाँ पर इसके संबंध में पौराणिक ग्रंथों के अनेक बार उल्लेख मिलता है। बताओ पौराणिक ग्रंथों में अनेक प्रकार उल्लेख मिलता है, बहुत सारे लेख लिखे गए हैं, अरे इस प्रकार से बना बना कर लिख दो। परंतु आधुनिक समय में वैज्ञानिक आधार पर पृथ्वी सौर परिवार की उत्पत्ति संबंधी परिकल्पनाएं तथा सिद्धांत अठारहवीं सदी में आने वाला प्रारंभ हुए थे। तो कह रहा विद्वान तथा आंतरिक विषय विशेषज्ञों में पृथ्वी की उत्पत्ति को लेकर पर्याप्त आ, क्या कह रहा है, पर्याप्त विचार में मतभेद रहा है। अब भी देखो जो विद्वान है उनमें क्या रहा है, मतभेद रहा है, कोई पता नहीं है किस प्रकार से उत्पत्ति रही, बस यही लिख दिया। सामान्यतः सौरमंडल या पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधित विचारधाराओं, परिकल्पनाओं तथा सिद्धांतों को मुख्यतः दो वर्गों में विभाजित किया गया है। अब ये क्या है, सौरमंडल की उत्पत्ति दो प्रकार से हुई है, ये माना गया है कि दो वर्गों में डिवाइड किया गया है कि सौरमंडल की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई। एक तो मानी गई है एक तारक परिकल्पनाएं, दो परिकल्पनाएं दी गई थी, कितनी, दो परिकल्पनाएं दी गई थी, कौन कौन सी, एक दी गई थी एक तारक परिकल्पना, मतलब हमारी जो पृथ्वी का जो उत्पत्ति हुई है वो एक तारे से हुई है। देख रहा है इस वर्ग में, इस वर्ग में बेसमस्त परिकल्पना या सिद्धांत आते हैं जिनकी उत्पत्ति, जिन कह रहा है जिसमें पृथ्वी की उत्पत्ति एक तारे से, एक तारे के द्वारा मानी जाती है। यहाँ पर है एक तारक परिकल्पना, मतलब एक तारे से पृथ्वी की उत्पत्ति मानी गई है। इसमें कुछ निम्न प्रकार से हो जाती हैं, जैसे देखा है बफन की परिकल्पना, ठीक है, और कॉन्ट की बैसक परिकल्पना। आपको ये बस एक ही याद रखना है, कौन सा, ऑप्शन नंबर थ्री। अगर ये आता है तो आपको बस एक ही याद रखना है, कौन सा, लाप्लास की निहारिका परिकल्पना। बाकी सब छोड़ दो, ये भी छोड़ो, ये भी छोड़ो, ये भी छोड़ो, ये भी छोड़ो, ठीक है, बस एक ही याद क्या रखना है, लाप्लास की निहारिका परिकल्पना याद रखना है, बस इसी के बारे में देखेंगे, बाकी सबको छोड़ दो। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर दे रखा है द्वितारक परिकल्पनाएं। क्या, द्वितारक परिकल्पना, इसमें क्या होगा, पहले वाले में क्या था, एक तारा से क्या हो गई थी हमारी पृथ्वी की उत्पत्ति हो रही थी। अब द्वितारक परिकल्पना में क्या हो जाएगी, दो से अधिक, मतलब क्या हो जाएगा, दो या फिर दो से अधिक तारों से अगर पृथ्वी की उत्पत्ति हो रही है तो उसे क्या कहेंगे, या सौर परिवार या फिर पृथ्वी की उत्पत्ति हो रही है तो उसे कहेंगे द्वितारक परिकल्पना। जैसे आप पढ़ सकते हो, इस वर्ग में उन परिकल्पनाओं या विद्वानों या सिद्धांतों को सम्मिलित किया गया है जिसमें सौर परिवार या फिर पृथ्वी की उत्पत्ति में दो या दो से अधिक तारों का आधार माना गया है। कहना है कि दो या दो से अधिक तारों से पृथ्वी या सौरमंडल की, सौर परिवार की अगर उत्पत्ति हुई है तो उसे क्या कहेंगे, द्वैतारक परिकल्पनाएं कहेंगे। अब यहाँ पर द्वैतारक परिकल्पना में कौन कौन सी हमारे लिए इंपॉर्टेंट आती है, एक हो जाती है तुम्हारी जेम्स जीन्स तथा जैम्फ जेफ्रे की ज्वारीय परिकल्पना, ये बहुत पूछा जाता है, बस एक ही याद कर लेना, बाकी छोड़ दो, ठीक है, बाकी क्या करना है, छोड़ देना है। बढ़ते हैं, तो देखो पहले देखेंगे किसकी भाई, लाप्लास की निहारिका परिकल्पना। लाप्लास की निहारिका परिकल्पना के बारे में जानते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन बन सकते हैं। ये दो क्वेश्चन में से आपको बता रखा है, फर्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ रखा है भौतिक भूगोल, वो आ सकता है, और ये आपको आएगा ये परिकल्पनाओं के बारे में, ठीक है। तो बढ़ते हैं, तो देखते हैं लाप्लास की निहारिका परिकल्पना क्या कहती है। बस थ्योरी को देखेंगे आपको याद हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है। तो देखिएगा, कह रहा है फ्रांसीसी गणितज्ञ लाप्लास ने सत्रह सौ छियानवे की अपनी पुस्तक थी explosion of the world system, कौन सी, explosion explosion of the world system, मतलब वर्ल्ड के सिस्टम के बारे में। कह रहा है कि यहाँ पर मैं निहारिका सिद्धांत के माध्यम से पृथ्वी की उत्पत्ति पर प्रकाश डाला है। पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, इस पर प्रकाश डाला है उन्होंने। इनकी बस ये क्या क्या करना है, बुक याद कर लेना है, ठीक है, बस बुक का नाम याद कर लेना है, बाकी आप सारा की सारा बनाकर लिख दोगे, थ्योरी पढ़ लोगे तब। कह रहा है इन्होंने काट की परिकल्पनाओं के मुख्य दोषों को संशोधित करते हुए सौर परिवार की उत्पत्ति एवं विशाल उष्ण तथा गैसीय निहारिका से मानी है। इन्होंने क्या मानी है? पहली बात जो लाप्लास है, इन्होंने पृथ्वी की उत्पत्ति मानी है किससे? गैसीय अवस्था से। पहली बात ये आपको याद होना चाहिए, गैसीय निहारिका कह सकते हैं, निहारिका दे रखी है इसलिए, ठीक है, गैसीय निहारिका से इन्होंने क्या मानी है भाई? पृथ्वी की उत्पत्ति को माना है। जैसे आप देख सकते हो गैसी गैसीय निहारिका से मानी है। इस निहारिका का व्यास सौर परिवार के कुल विस्तार जितना था। अब इसकी जब पढ़ोगे आप थ्योरी तो बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा। ये कह रहा है यह निहारिका तेजी से अपनी धुरी पर घूम रही थी। एक निहारिका जो थी, मतलब जो गैस थी, गैसों का जो एक निहारिका थी वो तेजी से अपने एक ही जगह पर क्या हो रही थी, घूम रही थी। तीव्र गति से घूर्णन के कारण विकिरण द्वारा उसमें ताप का ह्रास होने लगा। तीव्र गति से घूमती रही तो विकिरण बाहर निकले और क्या हो गए भाई, उसमें ह्रास होता रहा उसके ताप में। कह रहा है धीरे धीरे क्या होती रही, ठंडी होती रही। ये कह रहा है, कह रहा है जिससे निहारिका का व्यास, सॉरी, जिससे निहारिका का बाहरी भाग क्या होता रहा, शीतल होने लगा। शीतल होने के साथ ही उसमें संकुचन भी होने लगा। जब शीतल होगा तो संकुचन होगा, संकुचन के कारण निहारिका का आयतन आकार कैसा होने लगा भाई, कम होगा। संकुचन होगा तो क्या होगा, इकट्ठा होगा, कम होने लगा, शीतल होने लगा तो। फिर कह रहा है आकार घटने से गति में निरंतर वृद्धि होने लगी। आकार कम हुआ तो वृद्धि कैसी होगी, बढ़ जाएगी, बढ़ने लगी। तीव्र गति के कारण अपकेंद्र बल भी बढ़ने लगा, वृद्धि होने लगी। अपकेंद्र बल कहाँ की ओर आता है, जब ये घूम रहा है तो अपकेंद्र बल कहाँ होगा, बाहर की ओर होगा, ठीक है। अभिकेंद्र बल कहाँ होता है, अंदर की ओर। तो अपकेंद्र बल, बल की क्या होने लगी, वृद्धि होने लगी। गुरुत्वाकर्षण व अपकेंद्रीय बल के तुल्य जाने के तुल्य जाने के कारण निहारिका के मध्य भाग में पदार्थ भारहीन हो गया। पदार्थ जो था वो भारहीन कहाँ हो गया, मध्य में आ गया यहाँ पर, ठीक है। फिर कह रहा है वलय के रूप में यह भारहीन पदार्थ निहारिका के पृथक होकर ऊपरी परिक्रमा करने लगा। कहाँ ऊपरी परिक्रमा करने लगा। फिर कह रहा है शेष निहारिका क्रमशः सिकुड़ती गई और चपटे वलयों का निर्माण होता रहा। चपटे वलयों का क्या हुआ, निर्माण होता रहा। और कह रहा है यहाँ पर विभिन्न वलय कालांतर में घनी घनीभूत होकर ग्रह बने, निहारिका का शेष भाग सूर्य है। फिर कह रहा है इसे इसी प्रकार ग्रहों इसी प्रकार ग्रहों से उपग्रहों की उत्पत्ति हुई। तो वो कह रहा है गैस जो थी, ठीक है, एक निहारिका थी, वो धीरे धीरे संकुचित होती रही और घूमती रही, ठीक है। उससे क्या होते रहे, बहुत सारे ग्रह तथा सूर्य का विकास हुआ। जो बड़ा था उसका सूर्य का सूर्य बन गया और बाकी जो थे उनसे क्या बन गया, ग्रह तथा उपग्रहों की एक प्रकार से रचना हो गई, उत्पत्ति हो गई। अब इसकी आलोचना में क्या कहा गया है, अब आलोचना भी आपको बहुत आराम से याद होना चाहिए। देखो पहले में क्या गया, इन्होंने कहा कि गैसीय निहारिका से किसकी, पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, ग्रहों की उत्पत्ति हुई, उपग्रहों की उत्पत्ति हुई। आराम से बना बना कर आप अब लिख सकते हो, ठीक है, कि अपकेंद्र बल लगा, बाहर की ओर गए, कुछ कण बाहर पहुंचे, उन्होंने ग्रहों का निर्माण कर दिया, ठीक है।
अब देखिएगा जैसे यहाँ पर दे रखा है, बस आप अब इतना पढ़ लिया तो आप बस ये देख लोगे तो आपको याद हो जाएगा। अब ये देखो निहारिका कहाँ आ गई भाई, बीच में आ गई, ठीक है। और ये क्या है, इस प्रकार से राउंड बना रहा है, अभी देखा ना घूम रहा है। आपके केंद्र बल कहाँ होगा, बाहर की ओर। ये देखो आप केंद्र बल लगा, जब केंद्र बल लगा तो यहाँ से कुछ कण कहाँ पहुंचे, कुछ कण कहाँ पहुंचे, बाहर की ओर। तो इन्होंने किसका निर्माण किया, ये कह रहा है ना, इन्होंने ग्रहों की परिवर्तन किया है ना, परत ने किसका किसका किया, ग्रहों का किया। फिर इसमें से और निकले होंगे तो और निकले होंगे और निकले होंगे और निकले होंगे छोटे छोटे कण, तो उन्होंने क्या हुआ, सौर परिवार को एक प्रकार से रचना की उन्होंने। तो ये इन्होंने बता रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर बढ़ते हैं इनकी आलोचना के बारे में। चूंकि लाप्लास एक गणितज्ञ थे तथा इन्होंने ग्रहों की रचना गति संबंधी तथ्यों तथा जैसे कि गैसों की वृत्ताकार कक्षा, सूर्य सूर्य व ग्रहों का ग्रहों का एक ही दिशा में घूर्णन, तो क्या रखा है तुम्हारा उष्ण तथा गैसीय निहारिका, उष्ण तथा गैसीय निहारिका के माध्यम से पृथ्वी का भी उष्ण तथा गैसीय होकर क्रमशः तरल व कि फिर ठोस हो, ठोस होना आदि पर विशेष ध्यान दिया है। परंतु लाप्लास की परिकल्पना का की भी पर्याप्त आलोचना हुई है। मतलब इन्होंने क्या कहा कि एक ही एक ही मतलब दिशा में क्या होते हैं, सभी ग्रह घूमते हैं। पहली बात इन्होंने ये बताई, इस पर थोड़ा सा फोकस दिया। और ठंडे होकर क्या हो गए, ये ठोस हो गए, ठीक है। इन पर थोड़ा सा उन्होंने एक प्रकार से गौर दिया, ठीक है। मगर ये क्या हुई, परिकल्पना में बहुत सारी त्रुटि देखी गई, आलोचनाएं देखी गई, ठीक है, त्रुटि देखी गई तो लोगों ने क्या की, आलोचना की। कौन कौन सी आलोचना की, इसके बारे में लिखना पड़ता है। तो देखो इस परिकल्पना में ग्रह ग्रहों एवं सूर्यों के कक्षों के मध्य छह डिग्री का छह डिग्री कोण की व्याख्या नहीं की गई है कि छह डिग्री के ही कोण बनेंगे, तो इसकी व्याख्या नहीं की गई है, ठीक है। आगे देखते हैं, दूसरा देखा है अरुण अरुण ग्रह जो होता है यूरेनस होता है ग्रह, तथा बृहस्पति तथा शनि की कुछ उपग्रह विपरीत दिशा में घूर्णन करते हैं। जो उपग्रह होते हैं वो विपरीत दिशा में घूर्णन करते हैं, तो ये भी उन्होंने कहा कि एक ही दिशा में घूर्णन करते हैं, ठीक है। मगर जो आपका अरुण होता है और बृहस्पति होता है और शनि होता है, इनके कुछ उपग्रह जो होते हैं वो विपरीत दिशा में घूर्णन करते हैं, ठीक है। ये आलोचना की गई। नेक्स्ट की बात करते हैं, गैसीय बलों का घनीभूत होकर ग्रह बना बनाना संघनन नहीं है। अगर गैसीय बलें हैं और वो घनीभूत हो रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं, तो उनसे ग्रह बनना निश्चित नहीं है, ये बताया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निहारिका के शेष भाग सूर्य की गति अब अधिक बहुत अधिक हो जानी चाहिए थी। बिल्कुल, जब वो ठंडे हो रहे हैं तो क्या होगी, सूर्य की गति और तेज होनी चाहिए थी। सूर्य की गति कैसे होना चाहिए थी, तेज होना चाहिए थी, क्योंकि बता रखा था, पहले हमने पढ़ा था, जब निहारिका ठंडी हो रही थी और उसका जो व्यास हो रहा था वो कम हो रहा था, तो क्या हो रही थी, उसका राउंड जो था वो बढ़ रहा था। तो इसके बारे में त्रुटि देखी गई। आगे देखते हैं, यदि निहारिका का व्यास सौर परिवार के फैलाव के समान माना माना जा मान लिया जाए तो घूर्णन गति कम होनी चाहिए। अगर हम मान लें कि निहारिका का जो व्यास है वो सौर परिवार के फैलाव के समान माना जाए तो घूर्णन की जो गति है वो कैसी होनी चाहिए, कम होनी चाहिए थी, ठीक है। जैसे आप उन्होंने दे रखा है। फिर बात करें, गति कम होने पर वलयों का अलग होना संभव नहीं था। अगर गति कम हो रही है तो जो बलय हैं, जो बलय हैं इनका अलग होना संभव नहीं था और ग्रहों का निर्माण होना संभव नहीं था, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर नौ ग्रहों का निर्माण के पश्चात सूर्य से ग्रहों का निर्माण क्यों बंद हो गया? अगर ये बात थी कि वह निहारिका थी तो अब भी क्या होता, सूर्य से ग्रहों का निर्माण होता रहता, क्योंकि वह तो क्या है, राउंड और उसके तेज होते तो और बनते, फिर और कण बनते, और कण बनते, अब भी कण बनते ही रहते और बहुत सारे ग्रहों का निर्माण होता रहता। तो ये भी क्या है, एक आलोचना है, उनकी एक त्रुटि है। तो ये त्रुटि हमने देखी, बहुत ही इंपॉर्टेंट त्रुटि थी। लाप्लास का निहारिका का सिद्धांत बहुत ही अच्छे प्रकार से हमने पढ़ा, ठीक है। ये कैसी होती है, उष्ण तथा गैसीय निहारिका से बना हुआ एक प्रकार से हमारी पृथ्वी की उत्पत्ति मानी गई है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति मानी गई है, ठीक है, सौर परिवार की उत्पत्ति मानी गई है लाप्लास के अनुसार। बहुत ही अच्छा था, आराम से पढ़ा, एक भी अगर आता है थ्योरी लिखने के लिए तो बिल्कुल लिख देंगे अब, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर चैम्बरलिन तथा मोल्टर का अणु, हाँ, ग्रहाणु परि, हाँ, परिकल्पना, इसको देखेंगे, इसको हम नहीं देखेंगे, ठीक है, इसको हम नहीं देखने वाले हैं, इसको छोड़ दीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन भी इस पर आधारित बहुत कम आते हैं। या आप देखो तो देख सकते हैं, जब क्वेश्चन सेकंड में आया है तो देख लेते हैं, ठीक है, देख लेते हैं भाई। यहाँ कह रहा है चैम्बरलिन तथा मो, आ, मोल्टन की ग्रहाणु परिकल्पना, एक घंटे का समय आपके लिए इसमें, तो इसको भी देख लेते हैं। यहाँ रखा है तुम्हारा अमेरिकी वैज्ञानिक टी एस चैम्बरलिन तथा मोल्टन ने 1904 में अपनी ग्रहाणु परिकल्पना प्रस्तुत की। उन्होंने निहारिका परिकल्पना संबंधित दोषों को दूर किया। जो हमारे लीप आ, कौन थे, लाप्लास, लाप्लास जो थे, उनकी जो निहारिका परिकल्पना थी उनमें जो कुछ दोष रहे थे उनको दूर करना चाहा। फिर कह रहा है पृथ्वी की उत्पत्ति के विषय में एक नई परिकल्पना प्रस्तुत की। इसके अनुसार ब्रह्मांड में घूमता हुआ एक विशालकाय तारा, कोई विशालकाय तारा था, बहुत तगड़ा तारा, सूर्य के सूर्य से काफी निकट से गुजरा। अगर सूर्य यहां पर है, छोटा सा सूर्य कहां पर है, यहां पर है, तो उन्हें बताया ये निकट से कहां है, गुजर रहा है इधर से, ठीक है, निकट से गुजरा, जिसका आकर्षण जिसकी आकर्षण शक्ति से सूर्य के असंख्य छोटे छोटे कण एवं ज्वाला के रूप में कहाँ हो गए भी, अलग हो गए। जब पास से गुजरा तो इसके छोटे छोटे कण बने, छोटे छोटे क्या बने, कण बने, ठीक है, और कहाँ इससे सूर्य से अलग हो गए। इन कणों को चैम्बरलिन ने क्या कहा, ग्रहाणु कहा। क्या कहा भाई, ग्रहाणु कहा कि भाई ग्रह का ये करेंगे निर्माण, ठीक है। इन कह रहा है इन ग्रहाणुओं से कुछ बड़े कण भी थे जो भावी ग्रहों के नाभिक बने। क्या बने? भाविक ग्रहों के नाभिक बने। बड़े बड़े ग्रहणों बड़े ग्रहों के चारों ओर छोटे छोटे ग्रहाणु एकत्रित होने से ये क्या बन गए भाई? पिंड व उपग्रह में कहलाए। ठीक है, जो छोटे छोटे थे वो क्या कहलाए? पिंड कहलाए और उपग्रह कहलाए। इस परिकल्पना में ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य द्वारा अलग हुए पदार्थ से हुई है। फिर कह रहा है संपूर्ण ग्रहों का कुल भार सौर परिवार के लगभग एक बटा सात सौ भाग है। यह तथ्य इस सिद्धांत का अनुकूल है तथा पुष्टि भी करता है कि शीतल व ठोस ग्रहाणुओं के टकराने व एकत्रित होने से ग्रहों व पृथ्वी की उत्पत्ति मानकर इन्हें प्रारंभिक अवस्था में ठंडा तथा ठोस माना गया, जो पृथ्वी की संरचना के अनुकूल है। पृथ्वी की संरचना के अनुकूल है, इस प्रकार से बताया गया। जैसे आप कह रहे हैं, देखो यहाँ पे दिखाया गया है कि चैम्बरलेन तथा मोल्टन का जो परिक्रमा सिद्धांत है, सूर्य यहाँ पर था और यहाँ पर एक विशालकाय तारा आया, उसने क्या हुआ, इससे क्या हुआ, बिल्कुल समीप से गुजरा तो बहुत सारे यहाँ पर क्या बन गए भाई, यह ग्रह बन गए। ठीक है, बहुत सारे ग्रह बन गए, मगर इसमें त्रुटियां हैं, इसमें त्रुटियां, जब ये समीप से जाएगा तो क्या होगा, घर्षण होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? घर्षण होना चाहिए था, तो भाई ग्रह कैसे बन जाते? ठीक है, अब देखते हैं इनकी आलोचनाएं। अब इसकी आलोचना, इनकी त्रुटि क्या रही, तो फर्स्ट को देखेगा, ग्रहाणुओं ग्रहाणुओं के आपसी टकराव में आखिरी सॉरी आपसी टकराव से वृद्धि नहीं होनी चाहिए कि बल्कि या तो ताप वृद्धि होगी या गैस बन जाए, गैस बन जानी चाहिए। अब पास से जा रहा है तो यहाँ पर भाई ये टूटेगा तो नहीं, टूटेगा तो नहीं, क्या बनेगी, या तो गैसों का निर्माण होगा या फिर ताप में वृद्धि होगी। दो चीज होना चाहिए थी, मगर उन्होंने क्या बताया, यहाँ पर घर्षण हुआ और नए खंड नए खंड अलग अलग हुए और उनसे क्या हुआ, ग्रहों उपग्रहों का निर्माण हुआ। ये त्रुटि पाई गई है। गैस बननी चाहिए थी तथा खंडित होकर धूल के रूप में बिखर जानी चाहिए थी, मगर ऐसा नहीं हुआ। घर्षण होगा तो क्या होगा, धूल बन जाएगा, तो ये हो जाएगा। ये एक त्रुटि पाई गई। देखो नेक्स्ट, जैम्फ्रे ने इस परिकल्पना को नियंत्रित त्रुटिपूर्ण बताते हुए कहा है कि थोड़ी मात्रा में सूर्य से निकला हुआ ज्वारीय पदार्थ गैसें तथा बाष्प में संघनित होकर ग्रहणों तथा अंत में जाकर इनसे बड़े ग्रह कैसे बन सकते हैं, भाई ये बताइएगा। ये भी एक त्रुटि पाई गई। आगे देखिएगा थर्ड वाली, कह रहा है सूर्य में अधिक द्रव्यमान होते हुए भी कोणीय संवेग बहुत कम है, तब ग्रहों में इनका इनका अधिक कोणीय संवेग कहाँ से आया? भाई कोणीय संवेग सूर्य में क्या है, कम है, तो कह रहा है ग्रहों में जो अधिक कोणीय संवेग है वो कहाँ से आया? तो कह रहा है जबकि सूर्य के सूर्य के द्वारा निकल निकला पदार्थ ही ग्रहों का निर्माण किया है। अब ग्रहों का निर्माण तो सूर्य ने ही किया है, तो कोणीय संवेग सूर्य का कम क्यों है और जो ग्रह हैं और उपग्रह हैं उनका कम क्यों है, ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, ये भी एक त्रुटि पाई गई। नेक्स्ट लेते हैं, कह रहा है परस्पर टकराव द्वारा उत्पन्न ग्रहों की परिकल्पना पथ वृत्ताकार ना होकर लंबा तथा अंडाकार होना चाहिए था। वृत्ताकार ही क्यों हुआ? अगर टूटते तो इस प्रकार से भी होता, इस प्रकार से भी होता, सभी प्रकार से होना चाहिए था। तो ये भी क्या पाई गई, एक त्रुटि पाई गई। नेक्स्ट देखिएगा, कह रहा है यदि पृथ्वी पहले से ही ठोस अवस्था में थी तो अपरदन की क्रिया सॉरी अपरदन की क्रिया अवश्य जारी रहती तथा कह रहा है महासागरों का जल अधिक मात्रा में खारा होना चाहिए था। अगर पृथ्वी पहले से ही ठोस अवस्था में थी तो कह रहा है अपरदन की क्रिया में अवश्य अवश्य जारी रहती, अपरदन की जो क्रिया थी वो अवश्य जारी रहती, अब तक जारी होती, ठीक है। फिर कह रहा है महासागरों का जल जो था वो अधिक खारा होना चाहिए था, ये भी एक त्रुटि पाई गई। आगे देखा, इस परिकल्प इस परिकल्पना अनुसार पृथ्वी प्रारंभ से ही ठोस अवस्था में रही है, किंतु अधिक वैज्ञानिक तत्वों के अनुसार पृथ्वी प्रारंभ में तरल अवस्था में थी। आपको पता ही है, है ना, तरल अवस्था में थी, पहले अग्नि थी, बहुत सारे हमने पढ़ा होगा इंटर में। यहाँ देखो जेफरे के मत अनुसार ग्रह ग्रहों के नाभिक बहुत ही भीतर तक दबे हुए थे, अतः उनके वायुमंडल की उत्पत्ति भी भ्रामक लगती है। तो ऐसा कुछ नहीं है जो इन्होंने परिकल्पनाएं दी। यहाँ पर किसने, चैम्बरलिन और मोल्टन के द्वारा, ये भी गलत मानी गई। और जो हमारे दिला गई कौन सी, लॉपलॉस का निहारिका सिद्धांत गैसों के द्वारा, ये भी क्या मानी गई, गलत मानी गई, ठीक है। अब यहाँ पर लास्ट आ जाती है कौन सी परिकल्पना, जींस और जेफरी की ज्वारीय परिकल्पना, ये थोड़ी सी सही मानी गई। कौन सी, जींस और जेफरी की ज्वारीय परिकल्पना, इसको देखते हैं इसमें क्या हुआ। ये कह रहा है ब्रिटिश विद्वान जेम्स जेम्स जींस ने 1919 में पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में ज्वारीय परिकल्पना प्रस्तुत की। आगे चलकर 1928 में जेम्फ्रे नामक कौन थे, फिर उसके बाद में आए थे 1928 में जेम्फ्रे नामक विद्वान ने इसके कुछ संशोधन किए। इस सिद्धांत के अनुसार एक बहुत बड़ा तारा सूर्य के समीप होकर गुजरा। क्या, एक बहुत बड़ा तारा था, वो कहां से, सूर्य के समीप से होकर गुजरा। सूर्य उस समय गैस की एक विशाल तप्त पिंड था। वह क्या था, गैस की एक विशाल तप्त पिंड था, इस प्रकार से कह सकते हैं, ठीक है। फिर क्या रखा है, इस तारे की आकर्षण शक्ति के कारण सूर्य में ज्वारीय उठा। सूर्य में क्या उठा, ज्वारीय उठा, और वह क्या हुआ भाई, रौंड बनाने लगा, ठीक है। फिर कह रहा है तारा जैसे जैसे अपनी गति चाल के अनुसार सूर्य के पास आता गया, ठीक है, और सूर्य के वैसे वैसे ज्वार भी अधिक उठने लगा। कह रहा है तारे के बहुत निकट आने पर सूर्य में उभार हुआ, सूर्य में क्या हुआ, उभार हुआ, और ज्वारीय भाग, रुकिएगा, ज्वारीय भाग, ये क्या दे रखा है यहाँ पर, कुछ प्रॉब्लम हुई क्या, कोई बात नहीं, से ही ज्वारीय पदार्थ की उस ओर अग्रसित होता रहा। वो क्या हुआ, ज्वारीय पदार्थ उस ओर क्या हुआ, अग्रसित होता होता रहा, ठीक है। फिर कह रहा है तारे के सूर्य के सूर्य से काफी दूर जाने पर उसकी आकर्षण शक्ति कम हो गई, उसकी आकर्षण शक्ति क्या हो गई, फिर कम हो गई। फिर कह रहा है जिससे सूर्य के सूर्य से निकला हुआ पदार्थ ना तो तारे के तारे के पीछे जा सका और ना ही आकर्षक सिद्धांत के अनुसार सूर्य में ही वापस आकर मिल सका। ना तो भाई ये तारे के पास जा सका और ना ही कहां आ सका, सूर्य के अंदर वह मिल सका। फिर कह रहा है वह सूर्य के चारों ओर चक्कर काटने लगा। एक तरफ सूर्य और दूसरी तरफ तारे के आकर्षण के कारण पदार्थ की आकृति सिरे पर पतली तथा बीच में मोटी सिगार के रूप में हो गई। कैसी है ये? सिगार के रूप में तो है, आपको पता है सिगार के रूप में, ठीक है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, है ना, मंगल, बृहस्पति, फिर शनि, अरुण, वरुण, इस प्रकार से हो जाते हैं। कैसे? सिगार के रूप में तो है बिल्कुल। फिर कह रहा है धीरे धीरे पृथ्वी पृथ्वी ठंडी होकर यह आकृति गोलाकार के रूप में परिवर्तित हो गई। ये आकृतियां कैसी हो गई? देखो गोल हो गई, है ना, ये देखो गोल गोल दे रखी है, हो गई। कह रहा है इस गोल आकृतियों ने विभिन्न खंडों के रूप में आधार कर लिया तथा बाद में खंड घनीभूत होकर ग्रहों के रूप में जाने लगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हो जाएगा अपने ग्रहों का निर्माण। फिर कह रहा है ठीक उसी प्रकार सूर्य की आकर्षण शक्ति से उपग्रहों की उत्पत्ति हो गई, ठीक है। फिर कह रहा है ग्रहों के ज्वारीय पदार्थ से बनने वाला घनीभूत आंशिक भाग इनके छोटे कह रहा है इतने छोटे हों गए कि केंद्रीय आकर्षण की शक्ति के कारण अपने को एक रूप ना कर सके। फिर कह रहा है ऐसी स्थिति में ग्रहों से उपग्रह बनना बंद हो गए। फिर जब तारा दूर चला गया तो ऐसी कोई शक्ति उत्पन्न ना हुई और क्या हो गया, ग्रहों का बनना बंद हो गया, उपग्रहों का बनना बंद हो गया। फिर रखा है तुम्हारा जिनसे की ज्वारीय परिकल्पना अन्य परिकल्पनाओं की अपेक्षा अधिक मान मान रही है। कह रहा है इसके अनेक कारण थे। यदि सौर मंडल के ग्रहों को एक रेखा में व्यवस्थित किया जाए तो उनका जो है रचना जो है, जो आकृति है, जो मोटाई है वो कैसी है, मोट जो मध्य में क्या है मोटी है और किनारों पर क्या है संकरी हो जाती है, मतलब सिगारनुमा आकृति की दृष्टि आपको देखने को मिलती है। फिर कह रहा है जिन ग्रहों के अनेक उपग्रह हैं वे भी इसी प्रकार व्यवस्थित होते हैं। यह ग्रह की खोज के बाद में हुई थी। फिर कह रहा है किंतु इसके छोटे छोटे आकार ने परिकल्पनाओं को तथा पुष्टि की है और पुष्टि की है। फिर कह रहा है सभी ग्रहों की अपनी कक्षा में सूर्य की ओर झुकाव, सूर्य की ओर आकर्षित शक्ति के प्रभाव को दर्शाया है। अब इसकी भी आलोचनाएं पाई गई हैं, ठीक है, इसकी भी लोगों ने क्या ही क्या की है, आलोचनाएं की हैं। अब कौन कौन सी आलोचनाएं की हैं ये देखते हैं। कह रहा है अनेक विशेषताओं के उपरांत भी इन परिकल्पनाओं में काफी कमियां थीं। कह रहा है इनमें से प्रमुख निम्न है। पहला दे रखा है अंतरिक्ष में तारे की आपसी दूरियां इतनी अधिक हैं। आपसी दूरियां कैसी हैं भाई, बहुत अधिक हैं। फिर कह रहा है कि तारे एक दूसरे के पास आ ही नहीं सकते, तारे जो हैं वो एक दूसरे के पास नहीं आ सकते, इतनी दूरियां हैं। तो ये एक कैसी पाई गई, त्रुटि पाई गई। दूसरी त्रुटि देखते हैं, ये कह रहा है पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी ने गणितज्ञ आकलन के आधार पर निष्कर्ष निकाला कि सूर्य एक सूर्य एवं ग्रहों के मध्य की इतनी अधिक दूरियों की औचित्य नहीं है, इतनी अधिक दूरी की दूरियों की औचित्य नहीं है। तो ये भी एक हो जाती है त्रुटि। नेक्स्ट देखो, कह रहा है कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य से अलग एक अलग हुए उष्ण गैसीय भाग का शीतल होकर ग्रह बनना संभव नहीं है, बल्कि इतना गर्म पदार्थ तो अंतरिक्ष में मिल जाना चाहिए था। इस क्वेश्चन को दोबारा देखते हैं। कह रहा है कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य के अलग हुए उष्ण गैसीय भाग का शीतल होकर ग्रह बनना संभव नहीं है। फिर कह रहा है बल्कि इतना गर्म पदार्थ तो अंतरिक्ष में मिल जाना चाहिए था। तो ये भी हो जाएगा एक त्रुटि कि सूर्य से अलग हुआ है तो बताइए इतना गर्म है, इतना गर्म सूर्य है तो इसको भी गर्म होना चाहिए, इतना शीतल कैसे हो गया है ना। तो ये त्रुटि पाई गई। अगले देखिएगा, यहाँ रखा है रसेल का कहना है कि यदि इस परिकल्पना में सौरमंडल की उत्पत्ति हुई है तो इसका आकाश में फैलाव इतना नहीं होना चाहिए था। आकाश में इतना फैलाव क्यों है, इतनी दूर दूर ग्रह क्यों है, ये नहीं होना चाहिए था। आगे देखते हैं, नेक्स्ट दे रखा है सूर्य में ज्वार उत्पन्न करने वाला तारा कहाँ चला गया। सूर्य में जो ज्वार उत्पन्न कर रहा था वो तारा कहाँ चला गया, पर, परिभ्रंश करते हुए पुनः सूर्य के निकट क्यों नहीं आया। सही बात है, जो अंतरिक्ष है उसमें अपनी अपनी कक्षाओं में घूम रहे हैं ना, अपनी अपनी कक्षाओं में घूम रहे हैं। जो वो तारा था बड़ा वाला वो सूर्य के समीप कब कब आएगा या फिर अभी तक क्यों नहीं आया, उसे परिक्रमण तो करना ही था। तो ये भी एक त्रुटि पाई गई। नेक्स्ट कह रहा है ग्रहों के कोणीय संवेग का अधिक होना भी इस परिकल्पना द्वारा स्पष्ट नहीं हुआ। तो इस प्रकार से ये भी परिकल्पना एक प्रकार से शुद्ध नहीं मानी गई है। तो ये दो क्वेश्चन आपके हो जाते हैं, ठीक है। हमने क्या क्या देखा, जेम्स और जीन्स और फ्रैंक की ज्वारी परिकल्पना में क्या देखा, एक तारा समीप में आया, उसमें क्या हो गई, गैसीय अवस्था में उस समय सूर्य था, ज्वारी उत्पन्न हुआ, क्या हो गए, ग्रहों के उपग्रहों के निर्माण हो गए। कैसे हुए, एक कह सकते हैं आ, कौन सा क्या हो जाएगा यहाँ पर, एक गोलाकार आकृति में हुए, ठीक है, और सिगारनुमा हुए। कैसे हुए भाई, सिगारनुमा हुए, यहाँ पर यह बताया गया। और देखते हैं इससे पहले कौन सा था, यहाँ पर था चैम्बरलिन द्वारा, चैम्बरलिन द्वारा मोल्टन का परिवर्तन। इसमें क्या था, एक बहुत विशालकाय तारा आया और घर्षण किया और क्या हो गया, ग्रह उपग्रहों का निर्माण हो गया, ठीक है। इसमें यह बताया गया था। और लिपलॉस की निहारिका सिद्धांत में क्या बताया गया था, इसमें बताया गया था जो उष्ण तथा कैसी थी, गैसीय निहारिका जो थी उससे बहुत सारा घूर्णन हुआ, चक्कर हुआ इसमें, ठीक है, मतलब अपनी जगह पे वह घूमने लगी, ठीक है, और क्या हुआ, ग्रहों का निर्माण हुआ। इसमें यह बताया गया। बहुत ही अच्छे प्रकार से हमने देखा, उसकी त्रुटियों के बारे में देखा, आलोचना के बारे में भी देखा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर दो क्वेश्चन हमारे हो जाते हैं और दो ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बाकी एक भी क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, ठीक है, और एक भी क्वेश्चन इसमें से नहीं पढ़ना है, दो ही क्वेश्चन में से पूछेगा और दो क्वेश्चन मैंने आपको इसमें समझा दिए Unit 1 में, ठीक है, Unit 1 में। अब क्वेश्चन और भी दे रखे हैं, मगर दो ही क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट है, दो क्वेश्चन आपको याद करना है, ठीक है। बाकी दे रखा है क्वेश्चन नंबर थ्री को देखें तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना संबंधी प्रमुख भूगर्भीय स्त्रियों शास्त्रियों के विचार का उल्लेख करना है, ये छोड़ो, ठीक है, ये मत करो, बस दो ही आपको याद करना है इस यूनिट में, बस दो ही याद करना है। थोड़ा सा ये देख लीजिएगा, अगर आधा आता भी है तो ठीक है। ये कौन सा होता है, ये तो हो गई पृष्ठभूमि भूमि की, ये भूमि है, ठीक है, ये पृष्ठभूमि हो गई। फिर उसके बाद कौन सी परत आती है, सियोल आती है, फिर सीमा आती है, फिर निफे आती है, जैसे, और ये होती है कोर, जिसे कोर कहते हैं, ठीक है। तो ये थोड़े से नाम याद कर लीजिएगा, बाकी आप बना बना कर लिख सकते हो अगर आती है तब। तो बस दो ही क्वेश्चन याद कीजिएगा, बाकी कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लघु उत्तरी प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, इसमें से देख लेते हैं। दो क्वेश्चन हमने क्या देख लिए, बड़े वाले देख लिए, दीर्घ वाले, ठीक है, लॉन्ग वाले। अब हम क्या देखेंगे, थोड़े शॉर्ट वाले देख लेते हैं, थोड़े क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। कौन सा है, सौर मंडल पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। अभी हमने देखा सौर मंडल का पूरा, ठीक है, उसमें आप वह भी डाल सकते हो और, और ये भी थोड़ा सा पढ़ेंगे हम, ठीक है, बिल्कुल। सौर मंडल पर संक्षिप्त प्रकाश डालिएगा, तो देख लेते हैं उत्तर। अंतरिक्ष या ब्रह्मांड विशाल तारा, सौर मंडल, निहारिकाओं, नक्षत्र ग्रहों तथा उपग्रहों, उल्कापिंड, उच्छल तारे तथा दे रखा है आकाश गंगा का संयुक्त रूप है। आराम से लिख सकते हो, या कह सकते हो कुछ लिख दिया निम्नलिखित में से आदि का संयुक्त रूप है, ठीक है। इनमें से हमारा सौर परिवार एक छोटा सा भाग है। इस प्रकार सौरमंडल ब्रह्मांड का एक सदस्य है। सौरमंडल एक सूर्य तथा उसके परिवार से मिलकर बनता है। फिर देखा है एक सौर परिवार में एक सूर्य तथा बृहद ग्रह होते हैं, बहुत सारे ग्रह होते हैं, उपग्रह होते हैं, अवान्तर उल्काएं तथा पुच्छल तारे आदि सम्मिलित होते हैं। आगे की बात करें देखा है सूर्य क्या आता है, सबसे पहले सूर्य ग्रह आता है, है ना, बिल्कुल। सूर्य की बात देखते हैं। सूर्य क्या है, अग्नि तथा गैसों का विशाल पिंड है, इसको तारा कहते हैं। अग्नि तथा गैसों का कैसा है, विशाल पिंड है, जिसे तारा कहते हैं, जो स्वयं अपने प्रकाश से चमकता है। इसकी सतह पर 6000 इसकी सतह पर 6000 तथा केंद्र पर एक सौ पैंसठ लाख डिग्री सेंटीग्रेड तापमान मिलता है। अगर सतह की बात करते हैं तो 6000 मिलता है और केंद्र की बात करते हैं तो एक सौ पैंसठ लाख डिग्री सेल्सियस तापमान इसका मिलता है। सूर्य अपने अक्ष पर 25 दिन 5 घंटे में एक चक्कर काट लेता है। कितने? 25 दिन और 5 घंटे में सूर्य एक चक्कर काट लेता है। सूर्य का व्यास कितना है? तेरह सौ तिरानवे हजार किलोमीटर है। यह पृथ्वी से कितना दूर है भाई? चौदह पॉइंट नवासी करोड़ किलोमीटर दूर स्थित है। सूर्य का आकार पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। कितना गुना है भाई? तेरह लाख गुना बड़ा है। तो ये हमने सूर्य के बारे में कुछ जानकारी हासिल की। आपको दो तीन जानकारी हासिल होना चाहिए, बाकी आप बना बना कर लिख सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं, जैसे तेरह गुना हो गया, ठीक है, इसका दूरी कितनी है पृथ्वी से, बस दो अगर याद है आपको तब भी आप कर जाओगे। आगे देखते हैं, रखा है ग्रह।
अब ग्रह के बारे में देखते हैं। ये ग्रह कह रहा है सौरमंडल से, ग्रह के बारे में आपको पता ही है वैसे तो, ठीक है, फिर भी देखेंगे। ग्रह सौरमंडल में सूर्य के पश्चात ग्रहों की स्थिति मानी जाती है। सौर सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं भाई? नौ ग्रह हैं, परंतु अमेरिका विद्वानों द्वारा दस बे ग्रह की खोज की जा चुकी है, दे रखा है, परंतु अभी इसको मान्यता मिलना शेष है। इन सभी ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य से हुई है। ये सभी ग्रह प्राय गोलाकार हैं, सभी ग्रह गोलाकार हैं, आपको पता ही है। ये सभी ग्रह अपनी अपनी परिधियों पर सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। फिर देखा है सभी ग्रह एक दूसरे की एक दूसरे की आकर्षण शक्ति से खींचे, एक एक दूसरे की आकर्षण शक्ति जो होती है उससे खींचे रहते हैं। फिर कह रहा है बुध सूर्य के समीप स्थित है तो कुबेर जो होता है सबसे दूर स्थित है। फिर देखा है सूर्य के सूर्य से एक इन ग्रहों का क्रम इस प्रकार है। तो ये क्रम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बुध हो जाएगा सबसे पहले, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर आ जाएगा मंगल, फिर बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण और कुबेर। तो इस प्रकार से कितने ग्रह हो जाते हैं? नौ ग्रह हो जाते हैं। अब यहाँ पर उपग्रहों की बात कर लेते हैं, ठीक है। उपग्रह क्या होते हैं? ग्रहों के चारों ओर जो घूमते हैं उन्हें उपग्रह कहते हैं। फिर देखा है ग्रहों के आंतरिक सौर परिवार में उपग्रह भी परिक्रमण करते हैं। इनकी उत्पत्ति ग्रहों से हुई होती है। सभी उपग्रह अपने अपने ग्रहों के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। सौर परिवार में सबसे अधिक उपग्रह बृहस्पति के हैं। तो कह रहा है जिनकी संख्या कितनी है? बारह है। बृहस्पति के जो उपग्रह हैं उनकी संख्या कितनी है? बारह है। इसके पश्चात हैं उपग्रह अधिक हैं जिनकी संख्या बारह है, ठीक है। इसके पश्चात शनि के कितने उपग्रह हैं भाई? शनि के जो उपग्रह हो जाते हैं वो नौ हैं। कह रहा है अरुण के उपग्रह कितने हैं? पांच हैं। और वरुण के उपग्रह और मंगल के कितने हैं? दो हैं। वरुण और मंगल के कितने हो जाएंगे? दो दो हो जाएंगे, ठीक है। फिर कह रहा है पृथ्वी के एकमात्र ग्रह हो जाएगा वो अपना चंद्रमा हो जाएगा, और बुध तथा शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं होता है। बुध शुक्र का कौन सा है? उपग्रह विहीन होते हैं, मतलब इनका जीरो जीरो होता है, एक भी उपग्रह नहीं होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उपग्रह भी उप, जो कुबेर है उसका भी कोई भी उपग्रह नहीं होता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्षुद्र ग्रह के बारे में। क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं इनके बारे में पढ़ लेते हैं। कह रहा है सौर मंडल में मंगल व बृहस्पति के बीच काफी दूर तक रिक्त स्थान है। कितने हैं? काफी दूर तक स्थान के रिक्त स्थान है किसके? मंगल और बृहस्पति के बीच। इस इस रिक्त स्थान में अनेक अनेक छोटे क्षुद्र ग्रह हैं जिनकी व्यास कुछ सौ किलोमीटर तक सीमित है, बता रखा है। इन क्षुद्र ग्रहों का निर्माण संभवतः किसी तारे ग्रह के विखंडन होने तथा पदार्थ के बिखरने से माना जाता है, ठीक है। या फिर ग्रह आपस में टकराए हों वे बिखर गए हों, तारे आपस में टकराए हों वे बिखर गए हों, ग्रह या फिर कोई भी पदार्थ के बिखरने से माना जाता है। आगे देखते हैं, ये कह रहा है पुच्छल तारे तथा उल्काएं, ये क्या होते हैं? अंतरिक्ष में अनेक छोटे छोटे पुच्छ वाले तारे भ्रमण करते हैं। ये तारे निश्चित अवधि में ही देखे जाते हैं। कह रहा है सूर्य परिक्रमा करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, आपको पता है सभी सूर्य की परिक्रमा करते हैं। हैली, जो हैली है, हैली पुच्छल तारा अपने सौर परिवार का सबसे प्रमुख पुच्छल तारा है। ध्यान रखना हैली, नाम याद कर लेना एक हैली, ठीक है। कह रहा है आकाश में अनेक गोलाकार कण व छोटे पिंड हैं जो ग्रहों के वायुमंडल से रगड़ खाकर जलते दिखाई देते हैं तथा उल्का के रूप में माने जाते हैं। ये कभी-कभी पृथ्वी पर गिर भी पड़ते हैं, आपको पता ही है, तारे टूटते हैं, है ना, तो ये उल्का पिंड ही होते हैं, उल्का पिंड तथा पुच्छल तारे होते हैं। पृथ्वी की आयु के निर्धारित तथा आधार प्रस्तुत करना। अब पृथ्वी की आयु का निर्धारण कौन करता है, इनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। और भी क्वेश्चन है थर्ड, भूवैज्ञानिक समय का, अगले भी कितने क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है भाई, दो क्वेश्चन देखेंगे इसमें से भी, ठीक है। दो क्वेश्चन क्या होते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे। पहला हमने देख लिया किसके बारे में, सौर मंडल के बारे में, ठीक है। सौर मंडल पर संक्षिप्त संक्षिप्त टिप्पणी जो थी वो हमने कर ली। अब हम क्या देखेंगे इनके बारे में, बस यही याद करना है आपको। क्या याद कर लेना है, आ, याद कर लेना है आपको ये किससे निर्मित है, ठीक है। देखो ये हो जाता है अंतरिक्ष में किस किस से निर्मित हो जाएगा, ये अपने हो जाते हैं सूर्य से है, फिर ग्रह होंगे, फिर उपग्रह होंगे, फिर आपका हो जाएगा क्षुद्र ग्रह आएंगे, ठीक है, छोटे छोटे उससे बड़े होंगे, ग्रह उपग्रह छोटे होंगे, फिर उनसे छोटे कौन होंगे, पुच्छल तारा उल्का पिंड। ये पांच याद कर लीजिएगा, बना बनाकर आराम से आप लिख सकते हो इसे, ठीक है। आगे देखते हैं पृथ्वी की आयु के निर्धारित के आधार पर प्रस्तुत। तो पृथ्वी की आयु कैसे निर्धारित की जाती है, इसके बारे में कुछ जानकारी हासिल करेंगे हम। उसके बाद में जो हमारा Unit वन होगा वो समाप्त हो जाएगा, ठीक है। बहुविकल्पी क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद समाप्त होगा। पृथ्वी की आयु कितनी है, पृथ्वी की आयु कितनी है, इसकी उत्पत्ति तथा वैज्ञानिक स्वरूप कैसा है। देखा है पृथ्वी व भूवैज्ञानिक इतिहास किस प्रकार का है रहा है, ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। कह रहा है यहाँ पर यह विभिन्न विवादात्मक रहा है। फिर देखा है पुरातात्मक अभिलेखों तथा प्रमाणों के अनुसार पृथ्वी पर मानव सभ्यता का अभ्युदय साठ हजार वर्ष पूर्व ही माना जाता है। कितना, कि जो मानव का विकास हुआ है, मतलब पृथ्वी का जो मानव की सभ्यता का अभ्युदय साठ हजार, मतलब मानव का, ठीक है, पृथ्वी पर मानव का जो मानव का जो उत्पत्ति हुई है वो साठ हजार पूर्व मा, पूर्व मानी जाती है। फिर क्या, परंतु भूवैज्ञानिक साक्ष्य रूपी शैलों तथा शैलों तथा शैलों में निहित जीवाश्मों के आधार पर पृथ्वी की उत्पत्ति साठ सॉरी छह हजार बिलियन वर्ष पूर्व, कितना, छह हजार बिलियन वर्ष पूर्व हुई है, जो ठोस रूप में पैंतालीस हजार बिलियन वर्ष पूर्व आई थी, ये मानी जाती है। इसको याद कर लेना कि पृथ्वी की उत्पत्ति कब मानी जाती है, मानी जाती है जीवाश्मों के अनुसार, निहित जीवाश्मों के आधार पर मानी जाती है पृथ्वी की उत्पत्ति कितनी, छह हजार मिलियन, छह हजार मिलियन वर्ष पूर्व, तथा ठोस अवस्था में जब आई थी पृथ्वी तब मानी जाती है पैंतालीस हजार सॉरी पैंतालीस सौ मिलियन वर्ष पूर्व मानी जाती है। ये दो आपको याद करना है, बाकी आप बना बनाकर लिख जाओगे, ठीक है। यहाँ देखें पृथ्वी की आयु का निर्धारण के आधार कौन कौन से, इनको देखते हैं। कह रहे अपनी उत्पत्ति के समय पर पृथ्वी ज्वलनशील गैसों का समूह थी जो क्रमशः तरल तथा ठोस रूप में परिवर्तित हुई। कह रहा है पृथ्वी के आंतरिक भाग भाग आज भी अत्यधिक गर्म है, जो अंदर का भाग होता है वो कैसा है, अब भी गर्म है। यद्यपि पृथ्वी के भूवैज्ञानिक इतिहास पर पर्याप्त अध्ययन किया जा चुका है, उसका भू जो सॉरी भूवैज्ञानिक इतिहास जो है, मतलब मतलब भूमि का जो इतिहास है उसका अध्ययन जो है वो किया किया चुका है। कह रहे परंतु आज भी पृथ्वी की आयु भूवैज्ञानिक इतिहास रहस्यमय है। फिर क्या है जेम्स हंटर, ये कुछ भी नाम याद मत करो, ठीक है, कि आदि के वैज्ञानिकों ने जीवाश्मों के अध्ययन के आधार पर पृथ्वी की आयु लगभग कितनी मानी है, तीन हजार मानी है। ऐसे लिख दो कि कुछ विद्वानों के अनुसार पृथ्वी की आयु कैसी मानी गई है, तीन हजार करोड़ मानी गई, नाम याद करने की जरूरत नहीं है। फिर क्या परंतु वैज्ञानिकों द्वारा सैलो की परीक्षण के आधार पर पृथ्वी की आयु कितनी मानी गई है, चार हजार करोड़ मानी गई है। विद्वानों के अनुसार कितनी मानी गई, तीन हजार मानी गई। अगर सैलो के अनुसार विद्वानों के अनुसार देखें तो कितनी मानी गई, चार हजार मानी गई, ठीक है, और वहां पैंतालीस सौ मानी गई थी। कह रहा पृथ्वी की आयु संबंधित सांचों को निम्नलिखित चार वर्गों में रखा जा सकता है, ठीक है। अब कौन कौन से वर्ग हैं इनको देख लो। पहला हो जाता है खगोलिक सांच, खगोलिक द्वारा, है ना, खगोल विज्ञान के द्वारा जो सांच मिलते हैं उनके अनुसार क्या मानी गई है। जैसे देखा है किसी भी तारे, पहले देख लेते हैं, पहला है खगोलीय साक्ष्य और दूसरा हो जाता है तुम्हारा भूवैज्ञानिक साक्ष्य और तीसरा हो जाएगा रेडियो एक्टिवता का साक्ष्य, चौथा है जीव विज्ञान के साक्ष्य। बस इतना ही है, ठीक है। इतना आपको क्या करना है भाई, याद करना है। ये चार आपको याद करना है, बाकी तो बना बना कर हम लिखेंगे, ठीक है। थ्योरी याद करेंगे और वहां पर तो बना बना कर लिखेंगे। तो बात करते हैं खगोलीय साक्ष्य। खगोलीय साक्ष्य की बात करते हैं, किसी भी तारे के ऊष्मा स्रोत हाइड्रोजन है, ध्यान रखना। किसी भी तारे का जो ऊष्मा का स्रोत होता है वो क्या होता है, हाइड्रोजन और हीलियम होता है। सूर्य में क्या है, हाइड्रोजन और हीलियम ही तो है, बिल्कुल। तो कौन सा होता है, हाइड्रोजन होता है। सूर्य द्वारा प्रति सेकंड कितनी होती है, दस की घात छब्बीस ऊर्जा उत्पन्न होती है, है ना, दस की छब्बीस, दस की घात छब्बीस ऊर्जा उत्पन्न होती है, या दस खरब पाउंड हाइड्रोजन प्रति सेकंड व्यय होती है। कितनी, दस खरब पाउंड हाइड्रोजन प्रति सेकंड व्यय होती है। कोई बात नहीं, याद करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। बस इतना याद कर लेना कि सूर्य द्वारा प्रति सेकंड में कितनी होती है, दस की घात छब्बीस ऊर्जा उत्पन्न होती है, बस काम खत्म, ठीक है। हाइड्रोजन हीलियम से सूर्य बना हुआ है तो क्या होगा, ऊर्जा का स्रोत क्या हो जाएगा, ऊष्मा का, ऊष्मा का स्रोत हो जाएगा हाइड्रोजन। इतना याद कर लिया, बस काम खत्म, ठीक है। इस प्रकार सूर्य की अपनी समस्त हाइड्रोजन की ऊर्जा में परिवर्तित करने में लगभग कितना होता है, पांच अरब वर्ष लग सकते हैं। फिर देखा है तुम्हारा सूर्य द्वारा अभी तक अपनी हाइड्रोजन की मात्रा छह प्रतिशत भाग भी ऊर्जा उत्पन्न करने में नष्ट नहीं हुआ है। इस प्रकार पृथ्वी की कुल आयु कितनी मानी गई है?
300 करोड़ वर्ष ही है। कितनी? 300 करोड़ वर्ष ही मानी गई है। फिर देखा है चंद्रमा की, चंद्रमा के आकर्षण से पृथ्वी पर ज्वारीय उत्पन्न होता है। चंद्रमा पास में है, करीब में जाता है तो क्या उत्पन्न होता है? ज्वारीय उत्पन्न होता है। ज्वार के कारण पृथ्वी के घूर्णन में बाधा पड़ती है, इससे पृथ्वी के घूर्णन का समय बढ़ जाता है। फिर देखा है जॉर्ज डार्विन के अनुसार 13 सेंटीमीटर प्रति वर्ष पृथ्वी से दूर हो रहा है। फिर देखा है पृथ्वी से चंद्रमा को 3.86 लाख किलोमीटर दूर जाने से लगभग 400 करोड़ वर्ष का समय लगा है। कितना कितना समय लग चुका है? अगर बात करें चंद्रमा के अनुसार तो 400 करोड़ वर्ष का समय लगा है। इस प्रकार गैमो के अनुसार पृथ्वी की आयु 4 अरब वर्ष रही है। कितनी? 4 अरब वर्ष रही है। तो खगोलीय के अनुसार आराम से बना बना कर लिख सकते हो, ठीक है। जैसे खगोल क्या होगा, खगोल जैसे चंद्रमा क्या दूर जा रहा है, ठीक है, चंद्रमा दूर जा रहा है तो कह सकते हैं चंद्रमा के अनुसार कितनी मानी गई है, 400 मानी गई है, ठीक है। और हाइड्रोजन की बात करें, हाइड्रोजन इतनी क्षय हो गई तो 300 मानी गई है। बस बना बना कर इतना ही लिखना है, इसमें कुछ नहीं लिखना है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट लिखा है तुम्हारा सेकंड कि भूवैज्ञानिक साक्ष्य के बारे में कि पृथ्वी के फैले सागरों महासागरों का जल खारा होता है। पृथ्वी की उत्पत्ति के समय समुद्री जल स्वच्छ तथा मीठा था। कैसा था? स्वच्छ था और मीठा था। परंतु प्रति वर्ष कितना होता है? इतना ग्राम जो है नमक की मात्रा नदियों द्वारा स्थल भागों से समुद्र जल में पहुंचाई जाती है। देखो यहाँ पर कह रहा है कि पहले जो था बहुत ही मीठा था, अब नदियों के द्वारा स्थल से क्या जा रही है, नमक जा रही है बहते हुए, ठीक है, नदियों के द्वारा, तो क्या हो गया, वो वैसे ही खारा होता जा रहा है। अब इसके अनुसार क्या निकाला है, पृथ्वी का अनुमान निकाल लिया उन्होंने। फिर देखा तथा समुद्र में लवणों की कुल मात्रा इतने ग्राम, ये ग्राम ग्राम कुछ मत लिखो, ठीक, ग्राम की कोई जरूरत नहीं है, याद ना हो तो कोई बात नहीं है, ठीक है। इस प्रकार इनका नमक नदियों द्वारा समुद्र में लगभग 8 करोड़ वर्ष में लाया जा सकता है। कितना? 8 करोड़ वर्ष में इतना नमक लाया जा सकता है, ये बात यहाँ पर कही गई इन्होंने। कह रहा है पर्वतों व स्थान नदियों के ऊपर अपर्दन चक्र में परिवर्तन लवणों को समुद्र को लाकर अपेक्षित करने का करने की क्षमता में परिवर्तन आदि के कारण पृथ्वी की कुल आयु का अनुमान कितना लगाया है, 1500 करोड़ वर्ष लगाया गया है, जो तर्कसंगत नहीं अतीत होता है। मतलब तर्कसंगत जो है वो प्रतीत नहीं होता है, ये गलत हमारा अनुमान निकाला गया है। अगले देखते हैं पृथ्वी के महाद्वीप महासागरों पर होने वाले अवसाद क्रिया भी पृथ्वी की आयु के निर्धारण का साक्ष्य होते हैं। जो महासागर और महाद्वीप अवसाद मिलते हैं उनसे अनुसार निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही बना बना कर क्या करना है, हमें यहाँ पर देना है भूवैज्ञानिक साक्ष्य, ठीक है। भूमि कब उत्पन्न हुई इस प्रकार से निकाल सकते हैं। यहाँ पर आपने देखा खारा समुद्र, ठीक है, इस प्रकार से, और अवसाद वगैरह मिलते हैं समुद्र में उससे, तो इस प्रकार से बना बनाकर जो लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है। बस आपको हेडिंग बना चाहिए बिल्कुल राइट, बस थोड़ी सी हिंट मिल जाती है, हाँ इस, इस पे आधार पर हमें लिखना है। रेडियो एक्टिवता का साक्ष्य की बात करते हैं तो हेनरी हेनरी बैकलेट, किन्ने हेनरी सॉरी हेनरी बैकटेल और पियरे क्यूरी आदि ने स्पष्ट किया है कि यूरेनियम, पोटेशियम और थोरियम आदि की शक्ति विकृत होती है, मतलब ताप ताप विकृत क्या होता है, होता है। इसको रेडियो एक्टिवता कहते हैं। किसको? यूरेनियम, पोटेशियम और थोरियम, ठीक है, रेडियो एक्टिवता कहते हैं इसे। क्या पृथ्वी की उत्पत्ति के पश्चात दीर्घकाल तक रेडियो एक्टिवता तत्व द्वारा भूगर्भ को ताप प्राप्त होता रहा है। पृथ्वी की उत्पत्ति के पश्चात दीर्घकाल तक रेडियो एक्टिव तत्व जो होते हैं वो भूगर्भ को ताप प्राप्त करते रहे हैं। उनके भूमि के अंदर जो हैं ये तत्व यूरेनियम, पोटेशियम और थोरियम, उन्हें क्या देना है भाई, ताप दे रहे हैं, ये बात यहाँ कही गई। फिर क्या रदरफोर्ड ने 1904 में यूरेनियम तत्वों द्वारा शैलों की आयु का परिकलन किया था। किसने? रदरफोर्ड ने 1904 में रेडियो एक्टिवता तत्वों द्वारा शैलों की आयु का परिकलन किया था। समस्त भूगर्भीय यूरेनियम तथा थोरियम पर आधारित प्रारंभिक परिकल्पना विभिन्न विधियों से भूगर्भीय समय का विस्तार कम से कम कितना माना गया है? दो दो हजार बिलियन वर्ष माना गया है। किसके अनुसार? रेडियो एक्टिवता के अनुसार, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे प्राचीनतम शैल पश्चिमी ग्रीनलैंड में कितना माना गया है भाई? ये माना गया है अपना उनतालीस सौ उनतालीस सौ बिलियन मिलियन वर्ष पूर्व माना गया है। फिर क्या इसके आधार पर पृथ्वी की आयु का अनुमान लगाया गया है कि जो पृथ्वी की आयु है वो कितनी है? चार हजार मिलियन वर्ष पूर्व लगाया गया है। रेडियो एक्टिवता तत्व का की सहायता से कार्बन कार्बन तिथिकरण, यूरेनियम विधि, पोटेशियम विधि के प्रयोग करके पृथ्वी की आयु की परिकल्पना की गई है। बस इतनी बात यहाँ पर की गई है कि टोटल कितना बताया गया है, 4000 बिलियन वर्ष पूर्व रेडियो एक्टिवता के बारे में बताया गया है। तत्व याद करना यूरेनियम, पोटेशियम और थोरियम के बारे में, ठीक है। बस आप आराम से निकाल के रख सकते हो। आगे देखते हैं और ये लास्ट हो जाता है हमारा, ठीक है, कि जीव विज्ञान के साक्ष्य। तो जीव विज्ञान के साक्ष्य कौन से हो जाते हैं, याद रखा है जीव विज्ञान के साक्ष्य के अनुसार, ठीक है, लैमार्क, बिस्मार्क, चार्ल्स डार्विन आदि जीव वैज्ञानिकों ने भूपृष्ठ पर पाए जाने वाले जीवाश्म तथा जीवा जीवास जीवास जी जी सॉरी जीवावशेष की सहायता से शैलों की आयु को निर्धारित करने का प्रयास किया है। डार्विन ने अपनी पुस्तक origin of citizen species origin of species में सृष्टि के क्रमिक विकास की व्याख्या की है। किसमें? डार्विन की एक पुस्तक है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में सृष्टि के बारे में क्रमिक विकास की व्याख्या की है। इसके अनुसार एक कोश की अमीबा से लेकर मानव विकसित तत्व तक के क्रम को 400 बिलियन वर्ष, कितना? 400 बिलियन वर्ष पूर्व समय बताया है। फिर कह रहा विद्वानों के अनुसार शैलो भूमिगर्भ इतिहास के पृष्ठ एवं जीवाश्म उसके अक्षर हैं। फिर देखा है कुवियर तथा स्मिथ के आदि के अनुसार कितनी मानी टोटल, टोटल ये याद कर लो, कितनी मानी 200 करोड़ वर्ष, कितना 200 करोड़ वर्ष पूर्व मानी जा सकती है। किसके अनुसार? जीव विज्ञान के साक्ष्य के अनुसार पृथ्वी की, ठीक है।
तो इस प्रकार से हमारे चारों हो जाते हैं, चारों को याद कर लेना, बाकी इनकी बस हेडिंग याद करना कि इसमें 200 मानी गई है, इसमें 400 मानी गई है, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें कितनी मानी गई है, इसमें मानी गई अपनी 250 से अट्ठाईस सौ मानी गई है, ठीक है। और इसमें कितनी मानी गई, 4000 करोड़ मानी गई है। तो बस इतना याद करना है और उसमें कुछ याद नहीं करना है, ठीक है। और बाकी क्या दे रखा है इसको देख लेते हैं कि सापेक्ष स्थिरीकरण, सापेक्ष स्थिरीकरण की प्रमुख विधियां, इन्हें छोड़ो, ठीक है। बस आपको इतना ही याद करना था, इतना ही याद करना था, बाकी आप सारे के सारे छोड़ो। अब देखते हैं आगे, दो दो क्वेश्चन हमने देख लिए, दो दो क्वेश्चन में से एक एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा एग्जाम में, ठीक है। यहाँ देखिएगा, आप देखेंगे अति लघु उत्तरी प्रश्न, इसमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ देखा है फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्या तुम्हारा, भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है, किसने कहा? तो किसने कहा था भाई, फर्स्ट वाला, ये फर्स्ट वाला किसने कहा था, आर्थर होम्स ने कहा था। अभी आपको मैंने समझाया था ना, तो राइट आंसर हो जाएगा आर्थर होम्स। इस प्रकार से क्वेश्चन बनेंगे, तो ध्यान रखना। नेक्स्ट कह रहा है पृथ्वी की उत्पत्ति की परिकल्पनाओं को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया है? तो कितने भागों में बांटा गया था परिकल्पनाओं को, पृथ्वी की उत्पत्ति की परिकल्पनाओं को, पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हो रही है, है ना, तो इसे कैसे तीन भागों में बांटा गया था। हमने देखा ना, पृथ्वी की उत्पत्ति परिकल्पनाओं को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया था, तीन भागों में। तीन देखी थी परिकल्पनाएं हमने, कितनी, तीन। एक हो जाती है लिप्लॉस की, और दूसरी जै, कोई जैंस की थी, और तीसरी हो जाती है, ठीक है, तीन देखी थी अभी हमने, बिल्कुल, तो तीन हो जाती हैं, तीन वर्गों में बांटा गया है। सॉरी, पृथ्वी की उत्पत्ति की परि, परिकल्पना को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया है? अरे तीन नहीं होगा भाई, पृथ्वी की उत्पत्ति, रुकिएगा थोड़ा सा। हाँ तो फ्रेंड्स इसमें क्या है, ये गलत दे रखा है, इसमें गलत दे रखा है, दो थी, कितनी थी भाई, दो, दो वर्गों में बांटा गया था, किसने, दो वर्गों में, एक तारक परिकल्पना और दो तारक परिकल्पना, ठीक है। एक तारक परिकल्पना इसमें लिप्लॉस थे, लाप्लास, और दो तारक परिकल्पना में हमने देखा था, ठीक है। तो ये दो वर्गों में बांटा गया था पृथ्वी की उत्पत्ति के लिए। आगे देखते हैं, नेक्स्ट दे रखा है तुम्हारा सूर्य, सूर्य सौर परिवार का तारा है, यह ग्रह है, ये क्या है भाई, तारा ही तो है, बिल्कुल। सूर्य सौर परिवार का तारा है, यह ग्रह है या फिर तारा है, तारा, ठीक है। राइट आंसर क्या जाएगा, तारा। अगले देखिएगा, निहारिका परिकल्पना जो है वो किस किस किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो किसके द्वारा की गई थी निहारिका, गैसीय तथा उष्णवारी, किसके द्वारा, लाप्लास के द्वारा, तो ये भी राइट हो जाएगा। तो हो जाए तुम्हारा टर्सियरी युग जो है, टर्सियरी युग किस कल्प का भाग है? टर्सियरी युग किसका हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारे क्या, कैनोजोइक कल्प का। ये हमने नहीं देखा है, ठीक है, मगर फिर भी हमें इनसे मिल जाएगा, ठीक है, कैनोजोइक कल्प का, ये याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। संपूर्ण पृथ्वी का घनत्व कितना है, अभी हमने कितना कहा था, 5.5 हो जाएगा, तो ये भी राइट होगा, ये हमने पढ़ रखा है अभी। पृथ्वी की आंतरिक परत क्या आ, का नाम क्या है? तो आंतरिक परत क्या होती है, सबसे अंदर वाली जो परत होती है वो कौन सी होती है? कोर कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? कोर कहते हैं थे। तो कोर कहाँ पे है? ये है। तो एक से क्या कहेंगे? यूक्रेड कहेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सॉरी सात का हो जाएगा यूक्रेड, ठीक है। तो इसे आप देख सकते हो, इसे आप देख सकते हो, इनकी कोरे आपको याद होना चाहिए, ठीक है। कोरे आपको ये पूछ सकता है एग्जाम में, आ, किसमें पूछेगा? आती में पूछ सकता है। तो अभी तो मैं कह रहा था सारा की सारा पढ़ना चाहिए, ठीक है, सारा की सारा पढ़ना चाहिए वैसे तो एग्जाम में, मगर अभी कम समय है आपके लिए, तो जो इंपॉर्टेंट है बस वही पढ़िएगा, ठीक। कोई बात नहीं, एक दो क्वेश्चन छूट जाएंगे, मगर मेरा मानना है आप हंड्रेड परसेंट कर जाओगे, क्योंकि जो हमारा होता है, जो हमारे बिल्कुल ईजी वाले होते हैं, ये अति लघु क्वेश्चन होते हैं, इनमें क्या होते हैं, बहुत सारे छांटने के लिए आते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आप कर जाओगे, इतना मानना है मेरा, जो पढ़ा रहा हूँ बस इतना ही करोगे तो आप कर जाओगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट कह रहा है कि पृथ्वी के सौर परिवार में ग्रहों की कुल कितनी संख्या है? कितनी पड़ी थी भाई? नौ पड़ी थी, तो नौ राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में ज्वारीय परिकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? तो किसने की थी भाई? जेम्स और फ्रेंच जेमफ्रे ने की थी। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर घा हो जाएगा। आगे देखो, सौर मंडल का लाल ग्रह कौन सा है? तो लाल ग्रह कौन सा होगा? सॉरी, लाल ग्रह शुक्र होगा यार। लाल ग्रह कौन सा हो जाएगा भाई? शुक्र हो जाएगा। राइट आंसर, राइट आंसर हो जाएगा अपना गा, ठीक है। लाल ग्रह कौन सा हो जाएगा भाई? शुक्र हो जाएगा। आगे देखिएगा, यहाँ देखा है चंद्रमा एक है, चंद्रमा क्या है? एक उपग्रह है पृथ्वी का, तो ये भी राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं, उन्नीस सौ उन्नीस में उन्नीस सौ उन्नीस में पृथ्वी की उत्पत्ति में ज्वारीय सिद्धांत की प्रतिपादन किसने किया था? पृथ्वी की उत्पत्ति में ज्वारीय सिद्धांत किसने दिया था? जेम्स जेम्स जीन्स ने दिया था, है ना। अभी हमने देखा था किसने दिया था, ये जीन्स और फ्रेंच ने दी थी, जेम फ्रेंच ने दिया था, ठीक है। तो ये देखो बार बार वही रिपीट हो रहा है। फिर देखो कौन सी परिकल्पना होएल बा होएल बा लिटिल द्वारा प्रतिपादित है? होएल दा लिटिल द्वारा प्रतिपादित है, जो हमने नहीं पढ़ा था, ठीक है, नहीं पढ़ा था, मगर एक बार आप क्या है रिपीट कर लीजिएगा उसे, ठीक है। नोबा परिकल्पना, कौन सा? नोबा परिकल्पना दी थी, तो कोई बात नहीं, एक क्वेश्चन अगर दो क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं है। आगे देखा, पृथ्वी के भूगर्भिक इतिहास का प्राचीन युग कौन सा है? तो ये कौन सा हो जाएगा? कैम्ब्रियन, ठीक है, ये याद कर लेना, कैम्ब्रियन। आगे देखते हैं, कह रहा है सूर्य से सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो अभी हमने कौन सा देखा था भाई? यम हो जाएगा, ठीक है, सबसे दूर कौन सा है? यम हो जाएगा। पृथ्वी, बृहस्पति, अरुण और एक वरुण होता है फिर, है ना, तो यहाँ पर कौन सा होगा? यम हो जाएगा। तो आगे देखते हैं, दे रखा है तुम्हारा भूक्रोड, भूक्रोड का घनत्व है, भूक्रोड का घनत्व कितना है? हमने देखा था आठ से ग्यारह, अभी पढ़ा था ना, तो यह कौन सा हो जाएगा? खा हो जाएगा। यहाँ देखिएगा, यहाँ दे रखा है तुम्हारा मैग्मा, मैग्मा जो निकलता है, है ना, जो जो अपना होता है इस प्रकार से, जो यहाँ पर, ठीक है, जो मैग्मा निकलता है ज्वालामुखी से, उसे हम क्या कहते हैं? ये यहाँ पर पूछ रखा है कि मैग्मा जो पृथ्वी की आंतरिक परतों से निकलकर सतह पर जमने लगता है उसे क्या कहलाता है, वो आपको बताना है। तो उसे क्या कहते हैं? लार्वा कहते हैं, सॉरी लावा कहते हैं, लार्वा तो उसे कहते हैं टैडपोल वाले को, तो इसे क्या कहेंगे भाई? इसे लावा कहते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, जुरासिक युग किस कल्प से संबंधित है? तो जुरासिक किससे हो जाएगा? ये अपना हो जाएगा किससे? मैसोजोइक कल्प से, तो यहाँ पर गा राइट हो जाएगा। तो यहाँ पर इतना ही पढ़ना था हमें, ठीक है, इतना ही पढ़ना था, ट्रिक के अनुसार याद कर लीजिएगा। बाकी अगर आपको और भी पढ़ना है, अगर और भी पढ़ना है ये जुरासिक युग वगैरह, ठीक है, जुरेसिक युग, ये देखो देखो यहाँ पे दे रखे हैं, ये थोड़ा सा स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक है। क्रेटेसल जो होते थे हमारे क्रेटेसस जो होते वो कहाँ पर पाए जाते थे, जुरेसिक में क्या क्या पाया था, ट्रियासिक में, जुरेसिक में, ठीक है, और क्रेटेसिक में क्या थे, ये कंगारू वगैरह इसमें रहते थे, है ना, जुरेसिक वाले में। तो किस में आता है ये, इधर देखो साइड में दे रखा है ये वाला, ठीक है, ये महाकल्प में आता है, मेसोजोइक में आता है। तो ये अपना एक ही इंपॉर्टेंट है, वैसे तो यही पूछेगा, ठीक है, यही पूछेगा कि आपको जो कंगारू वगैरह हैं, ठीक है, वो किस में आते हैं, या फिर जुरेसिक जो है वो किस में आता है, तो किस में आता है, मेसोजोइक महाकल्प में आता है। ये भी वैसे इंपॉर्टेंट होता है चैप्टर, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तीसरा वाला। मगर हमें दो पढ़ दिए, दो ही में से फंस जाएगा सारा की सारा, ठीक है, दो में से सारा के सारा आपको मिलने वाला है। तो भाई ये हमारा यूनिट नंबर वन जो होता है वो हो जाता है समाप्त। यूनिट वन क्या हो गया, खत्म हो गया, ठीक है, यूनिट वन हमारा हो गया खत्म। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, ठीक है, महा रिवीजन में आपका स्वागत है, ठीक है, और सभी के लिए अभी वेलकम भी है। तो ये आपकी आठ वीडियो मिलने वाली हैं, आठ वीडियो मतलब आठ घंटे आपके मैं लेने वाला हूं, और महा रिवीजन में सब कन्फर्म सब कंफर्म हो जाएगा आपके लिए। एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं जाने वाला है, चाहे वो शॉर्ट हो, चाहे लॉन्ग हो, चाहे बिल्कुल बहुविकल्पी हो, एमसीक्यू हो, ठीक है, आराम से क्वेश्चन सॉल्व होंगे। बस आपको देखते रहना है, ठीक है, जो मैं कह रहा हूँ उसे पढ़ते रहना है, एक बार देखते रहना है, देखना है बस, पढ़ना भी नहीं है, और जो मैं कह रहा हूँ बस उतना याद कर लेना। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो की ओर, ठीक है, महा रिवीजन के अंदर। जय हिंद, जय भारत।